जो रियलाइजेशन मेरे को हुई है इन सारे कन्वर्जेशन से, वो ये है कि सक्सेस का एक टेम्पलेट नहीं है। जितने भी लोग हैं, हर बंदे का अपना जर्नी रहा है, हर बंदे के अपने चैलेंजेस रहे हैं और हर बंदे के सक्सेस के डेफिनेशन अलग है।
इंस्पिरेशन चौपाल का ये तीसरा एपिसोड है बीजय गौतम के साथ। इंस्पिरेशन चौपाल ये एक ऐसा हिंदी पॉडकास्ट है जहां हम किसी इंस्पिरेशनल और सक्सेसफुल पर्सनालिटी से बातें करने वाले हैं। दोस्तों, आप मुझे पॉडकास्ट पे सुन रहे हो। भारत में जब पॉडकास्ट नया नया था, उस वक्त बिजय गौतम कुछ नया करने की सोच रहे थे और उन्होंने पॉडकास्ट करना शुरू किया। पॉडकास्ट कैसे बनाए, उसके लिए लगने वाले इक्विपमेंट्स, ये सारी चीज़ें कुछ भी अवेलेबल नहीं थी। सारे विपरीत परिस्थितियों को दूर करके विजय ने अपने एक छोटे से रूम से पॉडकास्टिंग की शुरुआत। पाँच साल के जर्नी के बाद आज वो हिंदुस्तान के सबसे टॉप पॉडकास्टर में से एक बन गए हैं। उनका शो द इंस्पायरिंग टॉक भारत में सबसे ज़्यादा सु, सुने जाने वाले पॉडकास्ट में से एक है। वो वहीं पे नहीं रुके। उनका पॉडकास्टिंग के प्रति पैशन इतना था, उन्होंने पॉडकास्ट कोचिंग की शुरुआत भी की और नए नए लोगों को पॉडकास्ट की तरफ लेके आने के लिए शुरुआत की। आज उन्होंने कोच किए हुए हजार से ज़्यादा पॉडकास्टर्स भारत भर में अलग अलग विषयों पे पॉडकास्ट कर रहे हैं। दोस्तों, मैं भी उनमें से एक हूँ। विजय मेरे भी पॉडकास्टिंग के गुरु है। क्या दिक्कतें आई पॉडकास्ट शुरू करने में? सौ से ज़्यादा लोगों से बात करने के बाद क्या रियलाइजेशन हुआ, क्या सीख मिली, उद्योजक बनने के बाद सोच में क्या फर्क आई और पॉडकास्ट का फ्यूचर क्या है, इन सारी बातों पे चर्चा की है आज के इस एपिसोड में। तो शुरुआत करते हैं आज के इस एपिसोड को। विजय, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस इंस्पिरेशन चौपाल पे।
Thank you Nachiket, thank you so much. Usually मैं लोगों का इंटरव्यू कर रहा होता हूँ, तो आज I am on the other side of the table, so thank you so much.
yes या और मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ और नर्वस भी हूँ क्योंकि मेरे गुरुजी का मैं इंटरव्यू ले रहा हूँ आज। So yes, so everything is going to be tested.
या Absolutely.
Yes, so Bijay, आपके लाइफ के बारे में आपने काफ़ी सारी बातें बताई है। आपके जो पॉडकास्ट का हंड्रेड एपिसोड था उसमें हमने उसे उस उसमें से काफ़ी चीज़ें हमने सुनी भी है और जानी भी है। तो हम लोग थोड़ा सा आपके लाइफ में आपके जॉब से शुरू करते हैं सो दैट हमारे जो श्रोतागण है उनको थोड़ी सी बात ये समझ में आए कि ऑफ कोर्स आप एक मिडिल क्लास फैमिली से आते थे और एक जो टिपिकल हम लोग का सपना रहता है कि अच्छा जॉब मिल जाए।
हम्म। हम्म।
So you started as a you know research scientist but फिर आपके उस वक्त आप हैप्पी नहीं थे एंड आप देख रहे थे कुछ और करने के लिए।
हम्म।
सो, क्या चीज़ थी वो आपके मन में क्या चल रहा था?
हम्म
Why you are not happy कि क्या एक फैक्टर था उसकी वजह से आपको लग रहा था कि ये ये सही नहीं है और मुझे कुछ और करना है?
हम्म। सो uh, जैसे आपने कहा कि you know मैं लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आता था और you know job मिलना and you know going going and getting that job तो वो एक सक्सेस था कि हाँ मतलब जॉब है and that's to you know leading pharma company में जॉब था uh, मैं रिसर्च साइंटिस्ट के टाइटल था। सो uh, और उसके बाद जब मैंने जॉब ज्वाइन किया था जॉब ज्वाइन करने के फ़र्स्ट थ्री मंथ वो मेरे को ट्रेनिंग में लेके गए थे।
हम्म हम्म हम्म।
और उस ट्रेनिंग में you know पूरे देश भर से you know smart बच्चों को उन्होंने लिया हुआ था और उनमें से पंद्रह लोग पंद्रह पंद्रह प्लस मतलब टोटल पचास साठ लोग थे।
हम्म, हम्म,
जिस जिस काफ़ी चुने हुए you know उन्होंने इंटरव्यू लेके मल्टीपल राउंड के इंटरव्यू से लेके उन्होंने सेलेक्ट करे हुए साठ बच्चे और उन सबको उन्होंने ट्रेनिंग के लिए तीन महीने उनके ट्रेनिंग एकेडमी में भेजा था और उस ट्रेनिंग एकेडमी में भी you know मैं टॉपर था और उन्होंने मेरे को अवार्ड दिया था कि ये मोस्ट प्रॉमिसिंग कैंडिडेट मतलब ये हमारा बेस्ट हायर था, ये तो मतलब झंडा गाड़ेगा यहाँ पे, है ना?
अच्छा। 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 ओके। हाँ हाँ।
और उसके बाद एक एक साल के अंदर प्रमोशन की हाँ मतलब बहुत ही अच्छा चल रहा है। बहुत ही अच्छा काम कर रहा है एक साल के अंदर प्रमोशन और मेरे अंदर भी था कि यार अब तो मतलब मैं मतलब इन सब सब बच्चों से हाँ इन सब बच्चों से मैं तेज भी हूँ और मेरे को मतलब काम में भी काम भी सही लग रहा है।
लाइफ बन गई। <laughs>
तो मैं अब रिसर्च साइंटिस्ट होते होते मैं इवेंचुअली किसी दिन इस कंपनी का रिसर्च का हेड बनूँगा मैं। और you know यही काम करना है। तो वो पहले जॉब का जो एक्साइटमेंट होता था वो शुरू में काफ़ी था। और जब जैसे ये चलता गया एक साल होता गया और उसके बाद मेरे को थोड़ा सा अंदर से फील होने लगा कि यार मज़ा नहीं आ रहा है, ये मैं ज़बरदस्ती शायद ऐसा तो नहीं कि मैं भाग रहा हूँ।
हम्म हम्म।
मैं हमेशा यही कहता हूँ कि मैं कोई भी इंटरव्यू में कोई मेरे को पूछता तो मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि यार मैं भाग रहा था और मैं जीत रहा था कि बट मैंने कभी खुद से ये नहीं पूछा कि यार मेरे को यही रेस जीतना था क्या, मतलब यही रेस भागना था क्या।
हम्म।
और मैंने एक दिन डिसाइड किया पूछने का कि यार भाग भी रहे हैं, जीत भी रहे हैं, बट यही रेस जीतना था क्या। तो the answer that came was नहीं, ये रेस तो नहीं भागना था, हम तो गलत रेस भाग रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
तो गलत रेस भाग रहे तो then that's when I realise कि यार ये तो अपने अप, ये तो नहीं करना था। तो जब आपको ये रियलाइजेशन होता है कि मेरे को ये नहीं करना है, जो बहुत सारे लोगों में होता है, चाहे उनको जॉब पसंद नहीं आ रहा हो या चाहे वो जो बिजनेस कर रहे हैं वो पसंद नहीं आ रहा हो या बिजनेस छोड़ के जॉब में वापस जाने का मन हो या you know job छोड़ के बिजनेस करने का मन हो, कोई भी केस हो सकता है, राइट।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो आ, हम क्या करते हैं कि हम हमारे मन में तो आता है कि भाई ये नहीं करना है, बट मेरे को और कुछ करना है, बट हम वहीं पे रुक जाते हैं।
हम्म।
और और मेरे को जब ये आया तो देन मैंने खुद को ये क्वेश्चन पूछा कि अच्छा ठीक है, अगर ये नहीं करना है तो देन क्या करना है? तो मेरे पास कोई जवाब नहीं था because the answer was I don't know मेरे को नहीं पता।
हम्म।
क्यों? क्योंकि जो मैंने पढ़ाई किया था वो रिसर्च साइंटिस्ट बनने के लिए पढ़ाई किया था, जो मैं काम कर रहा था वो वही काम कर रहा था।
हम्म हम्म।
तो मेरे को और कुछ मेरे पास स्किल्स भी नहीं था और मेरे को और कोई गाइड करने वाला कोई भी था नहीं कि तुम ये करो। और वो आंसर आई थिंक कोई गाइड करके आता भी नहीं है, वो आंसर आपसे खुद से आना चाहिए।
हम्म।
तो जब ये रियलाइजेशन हुआ, मैंने कहा यार लकीली uh, मैं बहुत सारे सेल्फ हेल्प बुक्स पढ़ता था, मैं कॉन्फ्रेंसेस में जाता था, इवेंट्स अटेंड करता था, टेड टॉक्स सुनता था, तो मेरे को काफी ऐसे इंटरेस्टिंग लोगों के बारे में पता चलता था इन सब चीजों से कि यार ये लोग इतना अच्छा मतलब कैसे कर रहे हैं लाइफ में, मतलब इनको इन्होंने कैसे फिगर आउट किया कि इनको लाइफ में क्या करना है।
राइट। हम्म।
मतलब इन ये भी तो उस स्टेज में गए होंगे ना कि भाई मेरे को नहीं पता क्या करना है लाइफ में, बट इन्होंने तो फिगर आउट कर लिया और ये इंटरेस्टिंग काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
कोई माउंट एवरेस्ट क्लाइंब कर रहा है और you know उस उसके लाइफ में जो नेक्स्ट चीज करना है वो नेक्स्ट माउंटेन क्लाइंब करना है, और जो स्पिरिचुअल लीडर है उसको कोई दुनिया से लेना देना नहीं है, बस उसको स्पिरिचुअलिटी में और और इवॉल्व होना है।
हम्म हम्म हम्म।
और ये बिलियनियर है, इसको और you know लोगों के मदद करना है और और पैसे बनाने हैं। तो जब मैंने इन सब लोगों की कहानी सुनता था, मेरे को लगा ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इन लोगों को कैसे पता चला कि ये क्या करना चाहते हैं। तो मैंने कहा यार अच्छा, सबसे बेस्ट तरीका यही होगा कि इनको पूछते हैं कि भाई तुमने कैसे फिगर आउट किया कि तुम्हें क्या करना था लाइफ में।
हम्म। हम्म।
तो दैट्स व्हेन मैंने कहा कि यार आई थिंक इनको पूछते हैं, अगर इनको पूछते हैं और इनसे जवाब मिल जाए तो शायद you know शायद इनमें से किसी uh, किसी का जो भी you know जर्नी होगा वो जर्नी मेरे से शायद रेजोनेट करेगा और uh, शायद मैं वही चीज फॉलो करके मैं भी वैसा ही कुछ करूंगा।
ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो थॉट आने लगा। तो then you know I thought कि मैं पॉडकास्ट शुरू कर लेता हूँ, लोगों का इंटरव्यू करने शुरू करता हूँ, उनको पूछता हूँ अच्छा बताओ तुमने क्या किया, तुमने मतलब कैसे फिगर आउट किया कि क्या करना था लाइफ में, तुम्हारे स्ट्रगल्स क्या क्या रहे हैं।
अच्छा। हम्म।
तो वो काफी चीजें पर्सपेक्टिव देने लगा मेरे को कि यार मतलब ये तो काफी दमदार चीज है, काफी मैंने सीखने को मिल रहा है मेरे को।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये that was basically how the entire thing was.
Okay.
But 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 यहाँ पे मैं एक चीज कहना चाहूंगा कि जैसे मैं पहले भी you know बोल रहा था कि हमें काफी सारे लोगों को ये होता है कि भाई um, मेरे को जो कर रहा हूँ वो नहीं करना है और वहाँ हम वहाँ पे रुक जाते हैं, हम ऑप्शंस देखते ही नहीं हैं या हम कोशिश ही नहीं करते हैं।
हम्म।
बट uh, हमारे पास दो रास्ते हैं।
बरोबर।
अगर you know अगर कोई भी जो सुन रहा है उसको ये फील हो रहा है कि जो मैं आज कर रहा हूँ या कर रही हूँ, चाहे वो जॉब है, चाहे बिजनेस है, चाहे कुछ भी है, जो या को, कोई स्टूडेंट है जो कॉलेज में पढ़ाई कर रहा है या कर रही है, तो उसमें हमारे पास दो रास्ते हैं। एक कि आप ये सोचो कि यार मैंने बहुत टाइम एफर्ट्स मनी लगा दिया है ऑलरेडी इसमें, तो अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, मेरे को तो बस अब यही कंटिन्यू करना है, चाहे मेरे को पसंद आए, चाहे मैं खुश हूँ चाहे ना हूँ, बट बिकॉज मैंने इतने टाइम लगा दिया, अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, मेरे को तो ये करना है आगे, राइट।
हम्म। हम्म।
तो ये है। तो दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि अच्छा ठीक है, मैंने जो टाइम मनी एफर्ट जो भी लगा दिया ठीक है, बट बिकॉज़ मैंने तीन साल पांच साल लगा दिया इसमें, मैं आगे के मेरे पचास साल को मैं इसी फ्रस्ट्रेशन के साथ मैं you know नहीं जीना चाहूंगा।
हम्म। राइट।
तो आपके पास you know you have a decision to make, आप वो डिसीजन कभी भी ले सकते हो।
बिल्कुल।
और ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि सब कुछ छोड़ छाड़ के जंप मारो, you can start it on the side, you know आप साइड में एक टेस्ट के तौर पे एक टेस्ट कर सकते हो, ट्राई कर सकते हो साइड में, एंड देन इवेंचुअली आप उसको, आ, आपको ये भी तो पता होना चाहिए था कि you know if that something that you want enjoy, that you are enjoying और नॉट, राइट?
हम्म। hmm. right. हम्म।
तो, um, तो या आई मीन, um, तो मैंने you know पॉडकास्ट शुरू किया, लोगों का इंटरव्यू करना शुरू किया और उनसे काफ़ी अच्छे चीज़ें सीखने को मिलता था।
हम्म, हम्म।
और देन मेरे को लगा कि यार हाँ ये बड़ा इंटरेस्टिंग है और लोग जो सुन रहे हैं मेरे कन्वर्जेशन, वो भी आके मेरे को बोल रहे हैं कि हाँ यार मतलब काफ़ी अच्छा है, uh, हमें काफ़ी सीखने को मिल रहा है।
राइट।
तो देन मैंने कहा कि यार यही करते हैं, तो यही मेरा ब्लूप्रिंट है।
बराबर।
सो या
ग्रेट। बट विजय, ज-, यूजुअली होता ये है कि ये जो फेज होती है लाइफ की, ये थोड़ी सी लेट आती है सब लोगों के, अ, लाइफ में। आई मीन मोस्टली हम लोग बोलते हैं कि मिड करियर क्राइसिस की ऑलमोस्ट थर्टीज के बाद में, थर्टी फाइव के बाद में लोगों के दिमाग में ये आना शुरू होता है कि यार मैं जो भी कर रहा हूँ मैं खुश नहीं हूँ उससे। तो इतने अर्ली इन द स्टे, अ, करियर के इतने अर्ली स्टेज पे आपको ये, अ, बातें आना, सो, अ, आप जो किताबें पढ़ते थे उसका फायदा हुआ या क्या, क्या रीजन था कि इतने जल्दी आपके लाइफ में वो स्टेज आ गई?
आई थिंक ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है नचिकेत, बिकॉज uh, मैं जितने भी लोगों से मिलता हूँ जो you know जो आप कह रहे हो मिड लाइफ करियर या जो एक करियर करने के बाद यू नो बीच में वो सोचते हैं कि यार मेरे को ये नहीं करना है, एंड वो मेरे को बोलते हैं यार ये अच्छा है कि तूने तो अपना मतलब काफ़ी यू नो जल्दी ही तेरे को ये पता चल गया कि तेरे को ये नहीं करना है और तूने जल्दी ही डिसीजन ले लिया कि मेरे को ये नहीं करना है।
हम्म। क्राइसिस, या। हम्म, हम्म, हम्म। राइट।
और मेरे को लगता है कि um, ये, ये चीज सबको होता है। आई थिंक यू नो सबको बिगिनिंग में होता है, बट हम ये सोचते हैं कि थोड़ा सा चला लेते हैं, या हो सकता है कि हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटीज और लाइफ के कंडीशंस ऐसे होते हैं कि हम दूसरा स्टेप नहीं ले सकते हैं, जो भी हो सकता है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
बट मेरे को लगता है कि ये कहीं ना कहीं आपको फीलिंग होता है, जो जो चीज आपको पांच साल बाद आ रही है, तो मेरे को लगता है कि वो शुरू से ही कहीं ना कहीं आपको अंदर पता चलता है कि मेरे को ये नहीं करना है, बिकॉज शायद आपको पैसे चाहिए होते हैं, या बिकॉज आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, या आपके पास इतना बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो वो आप कभी रियलाइज नहीं कर पाते हो।
हम्म।
बट आप एक जब वो एक ऐसे फेज में पहुंचते हो कि इसके ऊपर मैं खींच नहीं सकता, अब इसको इससे ऊपर गया तो मतलब मेरा दिमाग फट जाएगा, अब मैं ये इससे ज्यादा बियर नहीं कर सकता, तो तब आप ये बोलना शुरू करते हो कि यार अब मेरा मिड लाइफ क्राइसिस हो गया, मेरे को समझ नहीं आ रहा है कि क्या करूं और मेरे को इस काम में तो मजा नहीं आ रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और दूसरा केस ये भी हो सकता है कि काम करने के बाद देन मोनोटोनस होने लग गया या कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है, सीखने को नया चीज नहीं है, तो देन उस केस में भी हो सकता है कि यू नो ये आता है।
राइट।
तो बट मेरे मेरे केस में कपल ऑफ थिंग्स एक तो जैसे मैंने कहा कि मैं काफ़ी सारे वर्कशॉप्स में ट्रेनिंग में जाता था, मैं काफ़ी सारे सेल्फ हेल्प के ब्लॉग्स पढ़ता था।
हम्म हम्म।
तो वो सब you know वो सब ये कहते थे कि आपको अपने अंदर का क्या है टैलेंट को पहचानो और जो चीज़ है उसको करो because we all have you know our talents we all have something that we can probably you know add value to the people right तो ये होता था तो मैं जब जब इन इवेंट्स में जाता था तो मैं खुद से पूछता था कि अच्छा मैं क्या कर रहा हूँ?
Right.
यही करना है कि नहीं मेरे को। तो आई थिंक वो एनालिसिस जो पार्ट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, जहाँ पे आप खुद को रुक के क्वेश्चंस पूछो, खुद से बातें करना बहुत ज़रूरी है जो मेरे को लगता है।
हम्म।
Because हम अकेले होने में, अभी तो मतलब सोशल मीडिया के टाइम में हम अकेले नहीं होते हैं खुद से।
Right.
अकेले होने का मतलब है कि you know खुद से बात करना, खुद से खुद being comfortable with being yourself बोलते हैं कि खुद से खुद से रह के you know just अंदर के you know just going deeper अंदर जाके you think about yourself कि आस्क योरसेल्फ सम क्वेश्चंस और जब ये क्वेश्चंस पूछते हैं तो ये इस तरीके के आंसर्स आते हैं।
हम्म हम्म।
You know आपको लगता है कि आप सही जा रहे हो, नहीं जा रहे हो, यही करना है, नहीं करना है, तो वो चीज़ हमेशा रहता है।
हम्म हम्म।
तो आई थिंक ये खुद से बातें करना चाहिए और और ऑल्सो बाकी लोगों के लोगों के इंटरेक्शन में और इनसे बातें करने में भी you know पता चल जाता है काफ़ी चीज़ें और और तीसरी चीज़ ये है कि जब आप इन तरी, इस तरीके के लोगों के जैसे मैंने पॉडकास्ट शुरू करने से पहले जब जब मैं ट्रेनिंग अटेंड करता था इवेंट्स में जाता था तो मैंने ऐसे लोगों के साथ बात करने शुरू किया कि जो अलग काम कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं।
हम्म।
तो जब ये एक नेटवर्क का भी इफ़ेक्ट होता है और और आप इवेंट्स वगैरह अटेंड करते हो तो वहाँ से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता ही है।
हम्म राइट सो विजय आपने पॉडकास्ट के बारे में सबसे पहले कब सुना था?
So podcast as a term जो मैंने सुना था वो तो आई थिंक 2016 में सोलह या सत्रह के अर्ली में सुना था और मैंने जैसे ही वो सुना तो तब मैंने पॉडकास्ट शुरू किया। बट जब मैं अपने you know life में पीछे मुड़ के देखता हूँ तो मैं 2010-11 में जब मैं कॉलेज में था तो मेरे पास एक छोटा सैमसंग का जावा फ़ोन था। You know स्मार्टफ़ोन नहीं uh, बड़ा स्क्रीन वाला कुछ नहीं एक छोटा सा you know Java phone था।
हम्म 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 हम्म। राइट।
तो उस फ़ोन में ओपेरा ब्राउज़र होता था, बहुत ही you know to जी मेरे इंटरनेट में आर्टिकल्स खुलते थे।
हाँ।
तो मैं उस टाइम जैसे मैं बोल रहा था कि मैं काफ़ी सारे ब्लॉग्स पढ़ता था और you know लोगों के ये देखता था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो तब मैंने you know मैं रॉबिन शर्मा के ब्लॉग पढ़ता था और उस टाइम एक ब्लॉग स्टीव पबली पबलीना करके एक ब्लॉगर है जो जिसको ब्लॉगिंग किंग भी बोलते हैं सेल्फ हेल्प या पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन स्पेस में।
ओके। ओके।
तो Steve Pavlina is a very well known blogger in the you know self help space में।
अच्छा। hmm.
काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स उन्होंने uh, वो लिखते थे अभी पता नहीं अभी भी लिखते हैं कि नहीं बट वो पर्सनल डेवलपमेंट में काफ़ी अच्छा uh, अच्छा ब्लॉगर थे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं ऐसे ही you know Google करते हुए मेरे को रॉबिन शर्मा और ये you know Steve Pavlina के बारे में पता चला तो मैं उनके ब्लॉग्स के you know frequenter regular reader होने लगा कि मैं उनके जब भी नए ब्लॉग आते थे जो पुराने ब्लॉग्स थे मैं वो कंटिन्यूसली पढ़ता था।
हम्म। ओके।
और शायद uh, शायद ऐसे ही जब मैं उनके वेबसाइट में ब्राउज कर रहा था you know मेरे को उनके वेबसाइट में उस टाइम अब मेरे को पता नहीं है उसमें ऑडियो लिखा था या पॉडकास्ट लिखा था वो मेरे को याद नहीं है।
ओके।
बट you know उसमें क्लिक करते वो उनके वेबसाइट में एक मेन्यू था उसमें क्लिक करते ही ना वहाँ पे काफ़ी सारे ऑडियो के फ़ाइल दिखते थे जो आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते थे और अपने फ़ोन में डाउनलोड करने के बाद सुन सकते थे।
अच्छा।
तो मैं मैं एक्चुअली उनके जैसे स्टीव पबलिना के वेबसाइट में जितने भी थे आई थिंक स्टीव पबलिना के वेबसाइट में तो शायद पॉडकास्ट था, मेरे को याद नहीं है बट बेसिकली वो पॉडकास्ट थे, अब उसमें ऑडियो लिखा था या पॉडकास्ट लिखा था वो मेरे को याद नहीं है तो मैं अपने जावा फ़ोन में हाँ वो टर्म क्या था पता नहीं बट मैं अपने फ़ोन में वो पूरे डाउनलोड करता था और you know रॉबिन शर्मा के वेबसाइट में जितने भी uh, वो थे मैंने अपने फ़ोन में डाउनलोड करके जब सुबह में जॉगिंग जाता था तो मैं अपने कान में लगा के वो सुनता था और और उसके बाद मैं स्टीव पबलिना के वो सुनता था।
हम्म। राइट। टर्म अलग हो सकता है। हम्म। अच्छा।
और और बाकी भी जैसे काफ़ी सारे चीज़ मैंने फिर उस टाइम क्या करने शुरू कर दिया था कि ऑनलाइन जब मैं कोर्स में होता था तो वो ऑडियो का ऑप्शन देते थे। तो मैं वो ऑडियो भी अपने फ़ोन में डाउनलोड करके बिकॉज़ आप एज अ स्टूडेंट में जब जॉग में जाता था या you know खाना बना रहा होता था तो तब मैं सुनता था। तो आई थिंक 2010 11 की बात है ये जब मेरे को ये पता चला।
ओके।
बट जब मैं कॉलेज से निकला उसके बाद उसके बाद ये आदत छूट गई थी कि मैं ये ऑडियो नहीं सुनता था मोस्टली मैं वीडियो देख रहा होता था या वो करता था।
हम्म।
और पॉडकास्ट क्या होता अब तक भी मेरे को पता नहीं था जब मैं सुन तो रहा था बट मेरे को पता नहीं था ये पॉडकास्ट होते हैं और ऐसे सुनना है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो वो आई थिंक मेरे को जब uh, 2016 में लेट 2016 में पता चला एकदम से कनेक्ट हुआ आ ये तो मैं पाँच साल पहले भी करता था ये तो मैं सुनता था।
ओके। अच्छा। हम्म हम्म।
तो देन तब पता चला कि अच्छा आप मतलब you know पॉडकास्ट सुनने के ऐप्स आ गए थे तब। आई थिंक शायद 2011 में उन्होंने वेबसाइट में इसीलिए डाला था क्योंकि तब इतने ऐप्स नहीं थे। मे बी एप्पल में तो था ही एप्पल पॉडकास्ट तो you know काफ़ी पहले से था बट बाकी ऐप्स नहीं थे गूगल पॉडकास्ट कास्ट बॉक्स ये सब काफ़ी बाद में आए हैं।
हम्म।
तो तब तक जब मैंने 2016-17 में देखना शुरू किया तो तब पॉडकास्ट सुनने के लिए काफ़ी ऐप्स भी थे। तो ये एक, एक मेरा you know podcast kind of discovery journey रहा है।
ओके ओके बट जब आपने ये डिसाइड किया कि नहीं मुझे लोगों से बात करनी है, उनसे पूछना है कि उन्होंने अपने ड्रीम कैसे फॉलो किया, तो उसके लिए आपने पॉडकास्ट का माध्यम क्यों चुना? और उसको पॉडकास्ट क्योंकि उतना पॉपुलर नहीं था 2016 या ये शायद दिल्ली या मुंबई से बाहर कोई सुनता भी नहीं होगा। एंड आपने जैसे कहा कि एप्पल पॉडकास्ट था, बाकी के पॉडकास्ट तो बहुत बाद में आए, बट ये आपने पॉडकास्ट का माध्यम क्यों चुना और इसको आपने कैसे सीखा?
हम्म। हाँ। सो ऑनेस्टली नचिकेत 2017 में मतलब उस टाइम जब मैं कॉलेज में था और ये रॉबिन शर्मा और इनका पढ़ने का और ये सब कहीं ना कहीं मेरे को था जैसे मैं बोल रहा था ना कि हम सबको पता होता है कि यू नो हमें करना क्या है बट हम अंदर से वो खुद को खुद को वो करते हैं और the question that you said कि मिड लाइफ क्राइसिस में जाके आता है।
हम्म। हम्म।
अगर आप if you really think about it जब मैं कॉलेज में था मेरे को समझ आ गया था कि मेरे को बोलना अच्छा लगता है मेरे को स्टेज में जाना अच्छा लगता है लोगों को सिखाना अच्छा लगता है ट्रेन करना अच्छा लगता है तो मैं कहीं ना कहीं ट्रेनर बनूँगा या आपने दो चार सेल्फ हेल्प की किताब पढ़ लिया तो आपको लगता है कि मैं मोटिवेशनल स्पीकर इंस्पिरेशनल स्पीकर बनूँगा।
ओके। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो मेरे को भी था कि यार मैं किसी तरीके का स्पीकर बनूँगा लोगों को कुछ सिखाऊँगा I want to be in front of people तो वो मेरे को कॉलेज से ही था इवन कॉलेज से पहले पहले से ही ये चीज़ था। तो दैट्स वाई मैं पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन ये उस सब में घुसता था। तो जब मैं जब मैं अपने जॉब में आया तो उस टाइम मैं क्या करता था, मैं काफ़ी सारे ट्रेनर्स के ग्रुप में मैंने ज्वाइन किया था कि जहाँ पे ट्रेनर्स बात करते थे, ट्रेनिंग है, इधर है, उधर है।
हम्म।
तो मैं जो बड़े ट्रेनर्स होते थे उनके यू नो इवेंट में मैं जाता था कि as a as a you know supporting person कि जहाँ पे उनको कुछ चाहिए या सेटअप करना है तो सो दैट मेरे को काफ़ी सीखने को मिले।
हम्म।
तो मैं ऐसे इवेंट में जाता था, उनसे सीखता था कि क्या चल रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ऐसे ही 2017 में एक यू नो एक काफ़ी सीनियर ट्रेनर है बॉम्बे में जो मेरे अभी मेंटर भी हैं ब्रिगेडियर सुशील वसीन। तो उन उनका एक एक दिन का एक इवेंट था दिल्ली में जो फ्री इवेंट था मैं गया और उन्होंने काफ़ी अच्छी बातें बताई।
ओके, हाँ। हम्म।
वो इवेंट का नाम था ट्रेन द सुपर ट्रेनर. तो मैं उस इवेंट में गया काफ़ी इंटरेस्टिंग इवेंट था।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसके बाद मैं घर वापस आया।
हम्म, हम्म।
और उस इवेंट में उन्होंने बोला कि अच्छा आप लोगों को अगर ये ये बातें अच्छी लगी है जो मैंने बोला है तो आप लोग आइए यू नो मेरा पाँच दिन का you know deep dive event है जहाँ पे मैं आपको ट्रेनर कैसे बनना है ट्रेनिंग कैसे देना है वो सारा जितने भी जो भी चीज़ मेरे को पता है वो मैं बता दूँगा।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
वो आर्मी पर्सन थे retired army person now into training तो उनके पास काफ़ी एक्सपीरियंस था।
राइट। हम्म, हम्म।
मेरे को लगा यार ये तो काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है और उस इवेंट का आई थिंक कॉस्ट काफ़ी काफ़ी ज़्यादा था।
हम्म।
आई थिंक साठ सत्तर हज़ार रुपये उस इवेंट का वो था और और जब मैं घर वापस आया तो मैंने ऑब्वियसली ज्वाइन नहीं किया क्योंकि मेरे पास इतने पैसे थे नहीं।
हम्म, हम्म। ओके।
तो जब घर वापस आया मैं सोने जा रहा था but I couldn't sleep that night मैं सो नहीं पाया उस रात कि कहीं ना कहीं मेरे को अंदर से आवाज़ आ रहा था कि यार ये मेरे को तो करना है बट कैसे करना है वो I have to figure out.
अच्छा।
तो मैंने काफ़ी एक अच्छा लंबा खासा मेल लिखा उनको कि मैंने कहा कि देखो आपका इवेंट मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। I enjoyed this session and I strongly want to do it और और you know मैंने उनको कुछ अपने वीडियोस भी भेजे, देखो मैं ऐसे बोलता हूँ, ये मेरे वीडियोस हैं, इस तरीके के कंटेंट क्रिएट करता हूँ और मेरा ये ये रहा है बिकॉज़ काफ़ी सारे लोग हैं जो you know आप आपको ऐसे मैसेज डालते हैं मेल्स डालते हैं बताते हैं मेरे पास रिसोर्सेस नहीं है बट वो टाइम पास कर रहे हैं आपके बिकॉज़ उनमें you know या तो वो सीरियस नहीं है या या तो मतलब वो करना नहीं चाहते हैं जस्ट बिकॉज़ कि उनको लगता है मैं बोलूँ तो शायद you know ये बंदा मेरे को कुछ you know free में ऑफ़र करे तो ऐसे काफ़ी सारे लोग डालते हैं you know mail.
hmm. हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो बट मेरे को एट द सेम टाइम मेरे को ये भी दिखाना था कि नहीं मैं मेल तो डाल रहा हूँ आपको बोल रहा हूँ कि आप मेरे को सपोर्ट करो।
अच्छा हम्म।
At the same time I also telling you कि I am gonna be your success story मैं एक आपका सक्सेस स्टोरी बनूँगा राइट uh, मेक करके दिखाऊँगा।
हम्म।
तो उसके लिए then I you know shared कि मेरे पास uh, मैंने ये ये चीज़ किया है मेरे ये ये है मेरा ये ड्रीम है।
हम्म हम्म हम्म
तो मेरे को आप you know you see तो then then obviously you know he said कि you just cover your cost तुम सिर्फ़ अपना कॉस्ट कवर करो, मेरे को कोई नहीं चाहिए पाँच दिन तुम्हें रहने खाने का जो भी तुम्हारा कॉस्ट है, वो तुम कवर करो और इवेंट अटेंड करो।
हम्म।
तो वहाँ पे उन्होंने किया तो वो पाँच दिन का event was transformative for me भले ही वो you know trainer बनने की इवेंट थी बट मैं काफ़ी अपना सेल्फ डिस्कवरी जर्नी में गया।
ओ। हम्म हम्म हम्म।
तो उस इवेंट का वो था कि जब मैं उस इवेंट से आया तो आ, मेरे मन में सिर्फ़ एक ही चीज़ था कि यार अब कुछ करना है। और वहाँ पे मेरे को था कि यार मैं अभी मेरे को नेटवर्क भी चाहिए लोगों का मेरे को लोगों से जान पहचान भी बनाना है।
हम्म
मेरे को लगा कि इसके लिए तो आई थिंक मैं जब लोगों का इंटरव्यू करना शुरू करूँगा तो काफ़ी अच्छा जान पहचान बनी जाएगा। तो आ, मेरे मन में था कि यार मैं तो यूट्यूब चैनल करूँगा कि जहाँ पे you know सामने सामने टेबल में बैठेंगे और कैमरा आगे लगा के बढ़िया बात करके यूट्यूब में डालेंगे वो मेरा इनिशियल आइडिया था।
हम्म हम्म। हाँ।
तो फिर मेरे को पता चला कि यूट्यूब करने के लिए तो आपको एक तो पूरा स्टूडियो सेटअप चाहिए, उसके बाद कैमरा चाहिए, आपको माइक चाहिए, ये सब करने में तो आपको काफ़ी you know पैसा भी लगेगा और मेरे को रियलाइज़ हुआ कि मेरे फुल टाइम जॉब भी था उस टाइम और रिसोर्स था नहीं।
हम्म हम्म हम्म। राइट हम्म। हम्म हम्म हम्म।
उसके बाद आपको पूरा ये प्रोसेस करने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम एंड एफर्ट लगेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप यूट्यूब नहीं कर सकते जॉब के साथ, बट मेरे को उस टाइम मोस्टली रिसोर्सेस नहीं थे।
हम्म।
आपको दो कैमरा खरीदना है अच्छे, अगर दो कैमरा भी लगाते हो तो काफ़ी ये डेढ़ दो लाख का सेटअप आपका है और उसके ऊपर से स्टूडियो चाहिए। तो ये सब मेरे को सोचते हुए मेरे को लगा कि यार शायद ये तो मैं नहीं कर पाऊँगा। तो तब मैं सोच रहा था कि अच्छा अब क्या कर सकता हूँ, अगर यूट्यूब में नहीं कर सकता हूँ तो अब मैं क्या कर सकता हूँ।
हम्म।
तो then दैट्स व्हेन मेरे मैंने देन देन जब ये डिस्कवरी चल रहा था तो देन मेरे को पता चला अच्छा पॉडकास्ट कुछ होता है।
हम्म।
तो जब मैंने रिसर्च करने शुरू किया तो मेरे को लगा ओ अच्छा ये तो काफी इंटरेस्टिंग चीज है, इसमें तो बस मैं अपने बेडरूम में बैठ के बैठे, जैसे आप अपने किचन में बैठ रहे हो, मैं अभी अपने यू नो डाइनिंग टेबल में बैठा हुआ हूँ।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म
तो आराम से ऐसे you know बात कर सकते हैं लोगों से, तो ये काफ़ी अच्छा मज़ेदार चीज़ है।
हम्म।
तो, तो फिर मैंने कहा कि हाँ यार यही करते हैं, पॉडकास्ट ही करते हैं। तो आ, उसके बाद जब मैंने पॉडकास्ट करने शुरू किया, मेरे को लगा यार ये तो काफ़ी अच्छा चीज़ है, ये तो बड़ा मज़ा आ रहा है। तो देन फिर मैंने सोचा कि यार अब तो बस यही करना है।
ग्रेट ग्रेट बट <clears throat> क्या दिक्कतें आई शुरुआत में?
दिक्कत है Nachiket, I think I will, मैं उनको दिक्कत की तरह लेता नहीं हूँ, वो एक you know वो होता है, बट काफ़ी सारी चीज़ें हैं। जैसे जैसे जब मैं जब <clears throat> जब मैं पॉडकास्ट कर रहा था उस टाइम you know job भी कर रहा था, तो आ, आ, हम एक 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 छोटा कमरे में रहते थे। मेरी सिस्टर, मैं, मेरी मम्मी, हम तीन लोग एक छोटे से कमरे में रहते थे और उसी कमरे में खाना बनता था, उसी कमरे में हम सोते थे और उसी कमरे में सब कुछ होता था।
हम्म हम्म।
तो हम एक ही कमरे में रहते थे और यहाँ पे मैं you know बातें कर रहा हूँ इतने बड़े-बड़े लोगों से और मैं बैठा हुआ हूँ एक छोटे से कमरे में प्लास्टिक के चेयर में और गर्मी में मैं मैं एक वेस्ट पहन के इंटरव्यू कर रहा हूँ।
हम्म राइट। <laughs>
उस टाइम कैमरा ऑन नहीं करते थे, तो मैं अपने वेस्ट में करते हुए ऐसे रुमाल लेके बैठता था, अपना इंटरव्यू करता था लोगों का।
हम्म हम्म। <laughs>
तो you know तो अब उसमें जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था तो मैं अकेला नहीं, मेरे पूरे you know मेरी मम्मी, मेरी बहन दोनों दोनों गर्मी में मतलब वो बेचारे पसीने में है, वो बोल नहीं सकते रिकॉर्डिंग करते टाइम।
राइट।
और even the process of buying the microphone, right, अब मेरे को माइक्रोफोन चाहिए तो you know मैंने कहा कि यार नया माइक खरीदना तो मतलब काफी महँगा दिख रहा है, तो मैं क्या जुगाड़ कर सकता हूँ। तो मैं ओ एल एक्स में जाके सेकंड हैंड माइक खरीद लिया और ओ एल एक्स से मैंने एक सेकंड हैंड माइक्रोफोन लेके आया।
अच्छा।
और उसके बाद उस टाइम मेरा जो laptop था वो उस पर हीटिंग इश्यू आ गया था, तो मतलब वो चलते चलते अपने आप गर्म हो जाता था और एकदम से बंद हो जाता था।
ओके।
और जब तक आपका you know पंखा वंखा और कूलर चल रहा है तो, तो वो चलता था। जब वो पंखा कूलर बंद हो जाते थे तो वो हीट होता था और कन्वर्सेशन के बीच में बात करते करते वो कभी भी एकदम से बंद हो जाता था।
ओ।
तो आप गेस्ट के साथ इंटरव्यू कर रहे हो और एकदम से बंद हो जाता था।
<laughs>
और उस टाइम ये जो हम टूल्स यूज करते हैं आज रिकॉर्डिंग में, वैसे टूल्स भी नहीं थे, तो उस टाइम स्काइप में करके हम कोई दूसरा टूल यूज करते थे रिकॉर्ड करने के लिए जो बैकअप रिकॉर्डिंग करता था। तो अगर मैंने वो, इसीलिए मेरे को क्या, मैं हर पाँच मिनट में हर पाँच मिनट में सेव करता था, तो मेरे पास काफी सारे मल्टीपल फाइल होते थे, पाँच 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 मिनट के क्लिप होते थे।
अच्छा।
और वो हर पाँच मिनट में इसीलिए करता था क्योंकि अगर इन केस अगर ये laptop बंद हुआ तो मेरे को लास्ट पाँच मिनट का ही फाइल लूज होएगा, उससे पहले का होएगा नहीं।
बंद हो जाए।
और मैं अपने गेस्ट को अब ये तो नहीं बता सकता था कि यार मेरे laptop खराब है और और वो मैंने ठीक करवाने गया तो उन्होंने बोला कि आपका ये ठीक होएगा नहीं, नया laptop लेना पड़ेगा।
ओ। <laughs>
तो तो अब मेरे पास कोई ऑप्शन था नहीं, तो मैं उनको यही बोलता था कि नेटवर्क का प्रॉब्लम आ गया है, इंटरनेट पे कुछ दिक्कत है।
हम्म।
तो मेरे शुरू के जो गेस्ट होंगे, पहले गेस्ट, उनको you know काफी लोगों को ये भी होगा कि हाँ ये मेरे साथ हुआ था।
हाँ।
किसी के साथ ये भी हुआ कि आधा रिकॉर्ड कर लिया, फिर उसके बाद दोबारा से रिकॉर्ड करना पड़ा।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये सब चीजें मतलब आते हैं, बट it's just that कि you know you just persist through it, आपको जस्ट। बट मेरे को एक चीज उस टाइम भी पता था नचिकेत कि ये सब ना टेम्पररी है, मतलब ये laptop खराब होना या आ, हम एक रूम में बैठना और you know ये सब टेम्पररी है, बिकॉज़ ये सब जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
मेरे को ये इतना अपने मन में क्लियर था कि ये सब जाएगा। मतलब और उस टाइम भी मैंने कुछ वीडियोस उस टाइम मैंने रिकॉर्ड किए थे जो हिम्मत हुई नहीं आज तक मेरे को पोस्ट करने का, शायद मैं करूंगा कभी किसी दिन, कि जहां पे मैंने वीडियो शूट किया हुआ है, मैं देखूंगा उस वीडियो को तो मेरे को खुद शायद आ, काफी वो अच्छा लगेगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जब उस टाइम मैं बोलता था कि यार अगर तुम बोलते हो तुम्हारे पास कुछ रिसोर्स नहीं है, मेरे पास ये नहीं है वो नहीं है, तो ये वीडियो देखो कि मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ, और मैंने वो पूरा अपने जहाँ पे रूम में रहता था उसका पूरा वीडियो का सेल्फी लेके बनाया, बना के रखा हुआ है कि देखो मैं यहाँ पे रहता हूँ और ये करता हूँ और मैं यहीं से मतलब ऐसे ग्लोबल लोगों के साथ बात कर रहा हूँ। तो मतलब आपको ये सब तो आपके एक्सक्यूजेस हैं जो दे रहे हो।
हम्म।
आ, तो तो एक चीज यही था कि मतलब you know ये सब होने के बाद भी आ, बस ये है कि आप आपको कहीं ना कहीं लगता है कि ये नहीं ये सब टेम्परेरी है, ये तो सब जाएगा, you know अच्छे दिन आएंगे जब आप मेहनत करोगे, और हाँ अच्छे दिन आएंगे अगर आप मेहनत करोगे और एफर्ट्स डालोगे।
हम्म। <laughs> अच्छे दिन आएंगे जरूर।
तो वो चीज़ मेरे को कहीं ना कहीं हमेशा पता था कि यार ये सब टेम्पररी है।
सही है। बट ये आप जो बोल रहे हो बिजय कि अच्छे दिन आएंगे, हम लोग बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत से वीडियोस देखते हैं, मोटिवेशनल वीडियोस और ये सब चीजें देखते हैं, एंड then कुछ करने जाते हैं फिर कुछ होता नहीं है, फिर थोड़ा फ्रस्ट्रेशन आ जाता है। तो क्या कहोगे आप ऐसे, जैसे आप अभी बोल रहे हो कि एक छोटे से रूम में बैठ के पांच-पांच मिनट के आप क्लिप्स करने से लेके आज WYN studio चलाने तक आपका जिंदगी पहुंच चुकी है। सो सच में dreams do they come true?
I think I think मेरे को तो uh, अगर आप मेरे जर्नी देखो तो मेरे को तो लगता है कि यार uh, अगर आप कंसिस्टेंटली एक शिद्दत से जो बोलते हैं ना, मन लगा के पूरे एफर्ट के साथ काम करते हो ना, तो आपको ना लोग मदद करना चाहते हैं। तो ये चीज मेरे लाइफ में काफी you know देखा है।
बिल्कुल।
जब मैं लोगों का इंटरव्यू करता था, सो जब मैं पहले you know जब मैं मेरे को पता ही नहीं था लोगों को लोगों से कैसे बात करना है, कैसे उनको इंटरव्यू में बुलाना है, और मैंने जब जब मेल डालता था तो एक one of the early guest जिसको मैंने आई थिंक मेरे वो सेवेंथ या एट्थ गेस्ट थे, उनको मैंने मेल डाला और उनका रिप्लाई काफ़ी इंटरेस्टिंग रिप्लाई आया।
हम्म।
उन्होंने बोला कि विजय जस्ट बिकॉज़ तूने ये हिम्मत की कि मेरे को you know mail डालूं, मैं तेरे शो में आऊँगा।
हम्म।
राइट तो इसका you know तू इतना अच्छा काम करना चाह रहा है और जस्ट बिकॉज़ तूने ये ये सोचा कि मतलब मैं मैसेज डालूँगा, तेरे उस एफर्ट के लिए मैं बोलता हूँ, मेरे को कोई लेना देना नहीं है कि तेरे पास कितने फॉलोअर्स है, तू कैसा बोलता है क्वेश्चंस कैसे पूछता है बट तूने हिम्मत दिखाई, एक you know करना कुछ चाह रहा है।
हम्म। हम्म।
सो, ये एक एग्ज़ाम्पल है बट काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो आप जेन्युइनली काम करना चाहते हो और आपका काम का सीरियसनेस दिखता है।
बिल्कुल।
नाउ सीरियसनेस का मतलब ये है कि आप उसमें कितना एफर्ट्स डाल रहे हो उसको अच्छा करने के लिए राइट एक तो होता है कि आप पॉडकास्ट करने के केस में आप पॉडकास्ट कर सकते हो, कोई भी कर सकता है, आज हर कोई पॉडकास्टर बन you know है।
हम्म। राइट। हम्म। बराबर।
अब आप एक ऐप डाउनलोड करो अपने फ़ोन में रिकॉर्ड करो, डालो, आप पॉडकास्टर हो बट देन आप कितना एफर्ट डाल रहे हो और कितना सीरियसली आप कर रहे हो, अगर वो चीज़ आपके गेस्ट को या किसी को भी देखता है तो देन वो आपको सपोर्ट करना बिल्कुल चाहते हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
राइट मेरे पास भी you know messages आते हैं लोगों के यार मेरे को भी पॉडकास्ट करना है। और जहाँ पे मेरे को लगता है कि वो एक, एक एफर्ट है तो I try and help them as much as possible because I have been through the same journey but काफ़ी सारे ऐसे भी लोग आते हैं जिसका मेरे को दूर दूर से पता दूर से ही पता चल जाता है कि you know ये खुद का भी टाइम वेस्ट करने वाले हैं और मेरा भी टाइम वेस्ट करने वाले हैं।
हम्म हम्म।
तो देन उस केस में you know I I just don't even you know respond to the messages तो uh, तो बेसिकली ये है कि वो एक चीज़ है कि आप एक शिद्दत से करो और दूसरी चीज़ ये है कि आपको किसी भी चीज़ में जो ट्राई करना है उसमें कूदने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म।
जब मैं ये सब कर रहा था बट मेरा आ, मेरा फुल टाइम जॉब तो था ही ना कि अगर मैं मैं भले ही मैं इसमें थोड़े बहुत पैसे लगा रहा था होस्टिंग के हो या माइक्रोफोन खरीदने के हो बट मेरे और मतलब मेरे खाने के लिए मेरे को वो नहीं था क्योंकि मेरा जॉब था फुल टाइम तो that was supporting me and my family right तो आई थिंक ये आप कर सकते हो हमेशा कि साइड में हमेशा कभी भी आप कर सकते हो।
हम्म हम्म। राइट हम्म। हम्म।
नचिकेत जैसे आप you know आप खुद के पास अभी फुल टाइम जॉब है और आप तीन पॉडकास्ट करते हो और मेरे को बोलते हैं कि पॉडकास्ट you know job के साथ एक पॉडकास्ट कर सकते हैं क्या?
बिल्कुल। यस।
तो you know Nachiket को देखो कि you know अपने जॉब के साथ अभी तीन पॉडकास्ट कर रहे हैं और इवन मैं जब अपने जॉब करता था मैं दो पॉडकास्ट करता था इंस्पायरिंग टॉक और पॉडकास्ट अनफिल्टर्ड और उसके बाद मैं एक पॉडकास्टिंग कंपनी को थोड़े से बाद you know एक साल जब हो गया था पॉडकास्ट करते करते तो ये नेटवर्क के थ्रू इससे बात किया उससे बात किया करके एक पॉडकास्टिंग कंपनी कंसल्टिंग के लिए मेरे पास आया कि यार आप हमें कंसल्ट करो इंडिया मार्केट के लिए तो मैं उनको कंसल्ट करने लग गया और उसके बाद मैं you know coaching करता था।
हम्म हम्म। राइट। हम्म। हम्म हम्म हम्म। ओ।
तो ये सब चीजें आप खुद में ही खुद में ही ये एक you know full time job था बट मेरे ये सब मैं कर रहा था जॉब के बाहर। तो जब ये वैलिडेशन होता है तो देन आप ये स्टेप लेते हो कि हाँ अब चलो फुल स्टेप लिया जाए और you know पूरा जंप मार दिया जाए। तो आई थिंक मैं यही कहूँगा कि you know आपको सब कुछ छोड़ छाड़ के करने की ज़रूरत नहीं है। आप तो you know आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो रात में वीकेंड में, आपके पास बहुत टाइम है।
राइट। राइट। बट विजय, मैं और एक चीज़ इसमें आपसे पूछना चाहूँगा कि ये जो हिम्मत आप दिखाते हो या ये आपने जो एग्जांपल दिया कि उन्होंने सिर्फ इसलिए हाँ बोला क्योंकि आपने उनको मेल किया, अ, ऐसे काफी सारे उदाहरण आपके इसमें मैंने भी सुने हैं। और जैसे एक, अ, जैसे आपके शायद प्रकाश अय्यर का आपका इंटरव्यू था, उसमें कुछ आपका laptop मेरे ख्याल से ये हो गया था एंड फिर इतने बड़े आदमी का इंटरव्यू आपको फिर से लेना पड़ा था। आई थिंक वो एपिसोड में मैंने वो सुना था और उसके बाद में मैं काफी सारा जो बहुत जजमेंटल था पहले, तो उसके बाद मैं कम हो गया, मेरे को भी हेल्प हुआ उसमें से। सो ये जो हिम्मत दिखाते हो आप या ये जो आप स्टेप्स लेते हो, सो ये आप में पहले से था या ये आप खुद में डेवलप करते गए?
आई थिंक ये डेवलप करना पड़ता है नचिकेत बिकॉज़ आपने किसी का टाइम लिया और जैसे प्रकाश अय्यर हैं मान लो कि आप बहुत ही बिजी हैं और जिन्होंने हिंदुस्तान लीवर क्लर्क जैसे कंपनी का तो जैसे ऐसे कंपनी में उन्होंने लीडरशिप के पोजीशन में काम किए हो तो ऐसे लोगों का आपने इंटरव्यू किया और आपको पता चलता है कि आपके पास इंटरव्यू के फाइल ही नहीं है, आपने रिकॉर्ड करने भूल गए, आपकी गलती।
हम्म। हम्म। हम्म,
तो अब यहाँ पे बहुत ही एक सिचुएशन होता है और ये उन सिर्फ उनके केस में नहीं है, मैंने काफी सारे ऐसे रिकॉर्ड एपिसोड्स दोबारा रिकॉर्ड किया हुआ है।
अच्छा। ओके।
गौतम खेत्रपाल करके एक नाव एक अच्छे दोस्त भी हैं जो लाइफ प्लग इन करके एक इवेंट चलाते हैं, तो उनके साथ भी मैंने दोबारा से इंटरव्यू रिकॉर्ड करना पड़ा। तो आ, उसके बाद में you know इसका ये यही होता है कि आपको you know करेज के करेज से ज्यादा आई थिंक इसमें आपको एक एक ऑथेंटिसिटी जो बोलते हैं, ऑनेस्टी जो बोलते हैं, वो दिखाने की जरूरत होता है।
हम्म।
एंड हम सारे ह्यूमन ही है, हम भी तो समझते हैं ना, अगर कोई बोलता है कि मेरे तरफ मेरे मेरे तरफ से ये गलती हुआ, I am really sorry for you know आपके समय वेस्ट करने के लिए, बट क्या हम इसको दोबारा कर सकते हैं?
हम्म। हम्म, हम्म।
तो बिकॉज़ हम लोग हैं, हम टेक्नोलॉजी में डिपेंड कर रहे हैं, तो वो कभी भी you know जा सकता है, खराब हो सकता है, तो देन लोग समझ जाते हैं।
हम्म, हम्म।
बट यही है कि you know instead of उन, उनको ना बताने के बजाय मैं ऑनेस्टली उनको मेल you know डालता था, डाल you know डालता हूँ।
हम्म।
अगर आज भी कुछ गड़बड़ होता है तो यार आपने बहुत टाइम दिया, मैं रियली रिस्पेक्ट करता हूँ, कन्वर्जेशन इतना अच्छा गया था, बट अनफॉर्चुनेटली यू नो इस वजह से ये हुआ, तो आई एम रियली सॉरी, क्या हम इसको प्लीज दोबारा कर सकते हैं?
हम्म।
तो पीपल डू अंडरस्टैंड बिकॉज उनको जेन्युइन, जैसे मैंने पहले भी बताया, उनको आपका जेन्युइन एफर्ट दिखता है कि हाँ ये जेन्युइनली कुछ अच्छा करना चाह रहा है और ही केयर्स। मतलब अदरवाइज आप ये भी तो कर सकते हो ना कि हो गया चलो छोड़ो यार, अब इसको दोबारा जाके क्या बोलूं, तो आप कभी उनको ना भी बोल सकते हो ना, but because you care, because आप उनका स्टोरी शेयर करना चाहते हो, तभी तो आप जा रहे हो ना वापस कि भाई मैं आपका स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ, बट ये नहीं हुआ can we do it again तो आई थिंक वो चीज़ एक आप आई, मेरे को अभी लेटली रियलाइज़ हो रहा है।
<laughs> बराबर। हम्म।
एंड काफ़ी इस बारे में सोचता भी हूँ which is about you know being vulnerable and authentic अभी मैं बताता हूँ कि what do I mean by that being authentic का मतलब है कि you know मैं अभी रिसेंटली एक यूट्यूबर का बात कर रहा था यूट्यूबर से इंटरव्यू यू नो इंटरव्यू किया था और ऐसे पहले भी मैंने काफ़ी इंटरव्यू you know यूट्यूबर्स या ऐसे पर्सनालिटीज है you know उनसे बात किया तो वो बोलते हैं कि यार we have to put a mask before we go you know on the camera or go with you know in front of our audience.
हम्म। hmm hmm. हम्म।
तो वो मास्क डालने का मतलब है कि आप अपना रियल लाइफ दिखा नहीं रहे हो लोगों को मतलब आप ऑथेंटिक नहीं हो। एंड ऐसा नहीं है कि सबको ऑथेंटिक होना है because somebody does a comedy तो they can just can't be authentic on their content they have to make people laugh right but at the same at the same time you can connect with your audience when you are your authentic self जब मैं ये बोलता हूँ लोगों को कि you know मेरे you know this is how I have done things then लोगों को you know लगता है कि you know हाँ यार मतलब ऐसा प्रॉब्लम तो मेरे साथ भी है तो देन शायद मैं भी कर सकता हूँ।
हम्म हम्म। राइट। hmm.
Then you know then genuinely people kind of appreciate and they can connect with you better and vulnerability का मतलब यह है कि आप अपने फ्लॉज है वो बाहर लोगों को, लोगों के सामने रखने में डरते नहीं हो।
हम्म।
तो अभी you know अभी मैं अपने जो भी फ्लॉज है मिस्टेक्स है, गलतियाँ हैं I as much as I can I try to put them out for people to learn from and वो मेरे को कमज़ोर नहीं दिखाते हैं।
हम्म हम्म।
वो अच्छा मतलब इसको you know English में इसका एक्सेंट अच्छा नहीं है तो मतलब ये बेकार है। नहीं देन पीपल विल से कि यार अच्छा मतलब इसका एक्सेंट अच्छे ना होने के बाद भी ये इतने अच्छे से पॉडकास्ट कर रहा है।
अच्छा किया है।
They get the hope but a lot of people think कि अगर मैं मैं ये बोल दूँगा कि यार मेरा एक्सेंट अच्छा नहीं है तो लोग तो मेरे को तो बेकार ही समझेंगे कि ये तो काम का नहीं है और लोग मेरे को जज करेंगे।
हम्म।
ये काफ़ी एक फियर ऑफ़ जजमेंट होता है अपने आ, अपना जो फ्लॉज है अपने जो you know लाइफ के वो है वो बाहर किसी से बोलने से पहले सबसे बड़ा फियर हमारा ये होता है कि लोग मेरे को जज करेंगे।
हम्म हम्म।
बट you know मैं खुद का वो लिमिट पुश कर रहा हूँ कि I am trying to share as much as I can with the world and again let me tell you कि एक एक काफ़ी मुश्किल काम है जहाँ पे आप जाके अपने सारे फ्लॉज दुनिया को मतलब जो एक बोलते हैं ना ओपन बुक कि आप आपको सब कुछ पता है मेरे फ्लॉज पता है सब कुछ पता है वो एक मुश्किल वो है तो मैं जितना भी हो सकता है कोशिश करता हूँ और उसका आ, उसका उसका यही तरीका है कि जब जहाँ पे भी मौका मिले थोड़ा सा और पुश कीजिए खुद को थोड़ा सा और स्टोरी बता दिए बता दीजिए हर कन्वर्जेशन में।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
जब आपने एक बार किसी कन्वर्जेशन में बोल दिया है तो वो दूसरे कन्वर्जेशन में बोलने में आपको मुश्किल नहीं होगा। बट उसका फ़ायदा ये होता है कि you know लोग आपसे इंस्पायर हो सकते हैं, लोग आपसे सीख सकते हैं और और मे बी you know हो सकता है लोग आपको हेल्प करते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे मैंने पिछले हफ़्ते लिंक्डइन में मैंने डाला था कि हाँ कि सात एपिसोड के बाद मैं अपने पॉडकास्ट बंद करने वाला था because मेरा एक्सेंट बहुत बेकार था मेरे को इंटरव्यू करना नहीं आता है लोग का लोग नहीं सुन रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
सो ये सब होने के बाद बट स्टिल then जब मैंने वो पोस्ट डाला तो देन काफ़ी सारे लोगों ने you know LinkedIn में कमेंट किया कि यार uh, uh, कि थैंक यू कि तूने किया एंड नाउ तू अभी इतने लोगों को सिखा रहा है और तू इतने अच्छे पॉडकास्ट प्रोड्यूस कर रहा है WYN studio के ज़रिए you know इतने सारे अच्छे अवार्ड अवार्ड मतलब लिस्ट चार्ट टॉपिंग शोज़ ऐसे क्रिएट कर रहा है तू।
हम्म। यस। हम्म। यस।
तो आई थिंक लोग आपको you know encourage ही करते हैं लोग रिलेट ही करते हैं लोग अप्रिशिएट करते हैं जब आप ये शेयर करते हो कि you know your struggles and you know become vulnerable so I think yeah
hmm hmm. great. So ये आपने जो पोस्ट बताई थी लिंक्डइन की, मैंने भी उस पर रिप्लाई किया था। तो विजय, कितने लोग सुनते थे पहले आपने पॉडकास्ट शुरू किया उसके बाद में कितने लोग सुनते थे आपका पॉडकास्ट?
सो पहले छह महीने तक तो बीस पच्चीस तीस लोग ही सुनते थे एक एपिसोड के एपिसोड को।
हम्म।
और जब बस मैंने वही बोला कि छः महीने हो गए आपने मेहनत किया अब तो मेरे को लोग छः एपिसोड के बाद बोलते हैं कि मेरे को लोग सुन नहीं रहे मैं क्या करूँ। तो दैट्स वाई मैं यही बोलता हूँ कि this is a long game be here for the longer run जहाँ पे आप कंसिस्टेंटली इंप्रूव करो और get better over the period of time and rewards are there in whatever form, right?
hmm hmm. हम्म।
Not necessarily always in the form of money, sometimes in the form of followers, a number of people who get value out of your content. वो सब चीज़ है। सो बीस बीस तीस लोग सुनते थे बट um, मेरे को जैसे मैंने शुरू में बोला कि मेरे को मज़ा आता था लोगों से बात करने में।
हम्म हम्म।
सो um, मैं एक uh, दूसरे पॉडकास्टर का इंटरव्यू कर रहा था कल परसों।
हम्म हम्म।
तो उन्होंने काफ़ी इंटरेस्टिंग बात बताई जो मेरे केस में भी काफ़ी वो होता है। तो वो कहते हैं कि यार मैं लर्निंग एंड डेवलपमेंट करना चाहता था मतलब मैं लोगों से लर्न करके खुद का डेवलप करना चाहता था बट मैंने डिसाइड किया कि लर्निंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन कि मतलब लर्न करके मैं सिर्फ़ खुद के पास क्यों रखूँ, मैं लोगों के साथ भी शेयर करूँ।
हम्म। हम्म।
तो आई थिंक मेरे केस में भी वही एक इम्प्लीमेंट होता है कि uh, मैं लर्न कर रहा था और मैं डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था कि चाहे वो बीस लोगों को फ़ायदा मिले या तीस को मिले या दो को मिले, लोग uh, सुनने लगे बट इवेंचुअली you know लोग लोगों ने सुनना शुरू किया।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
और ऑडियंस छः महीने के बाद ऑडियंस काफ़ी लोगों ने डिस्कवर किया तो या।
हम्म। ग्रेट। सो विजय, अभी आप ऑलमोस्ट सौ से ज़्यादा लोगों से बात कर चुके हो, एक सौ शायद दस आपके एपिसोड्स अभी तक आ चुके हैं। uh, क्या सीखा है आपने अभी तक इन इन सारे गेस्ट से, क्या सीखा है, क्या कॉमन बात रही है इन सारों में? एक अगर आपको बोला बोला जाए कि इतने लोगों में एक कॉमन चीज जो सबसे सीख सकते हैं हम लोग, वो क्या रही है?
एक सबसे बड़ी जो रियलाइजेशन मेरे को हुई है इन सारे कन्वर्जेशन से वो ये है कि सक्सेस का एक टेम्पलेट नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म
इसका मतलब ये है कि जितने भी लोग हैं हर बंदे का अपना जर्नी रहा है।
हम्म।
हर बंदे के अपने चैलेंजेस रहे हैं और हर बंदे के सक्सेस के डेफिनेशन अलग है।
हम्म।
और जैसे मैंने शुरू में जैसे मैं शुरू में बोल रहा था जो माउंटेनरी माउंटेनियर है जो माउंटेन्स क्लाइंब करता है उसके लिए सक्सेस ये है कि मैं आज ये माउंटेन क्लाइंब किया तो मैं नेक्स्ट बिग माउंटेन कौन सा है जिसको मैं क्लाइंब करूँ। उसको लाइफ में और कुछ नहीं चाहिए। वो कॉन्स्टेंटली एक माउंटेन क्लाइंब करेगा उसके बाद प्रिपरेशन करेगा दूसरे माउंटेन क्लाइंब करेगा और उसको और दूसरा क्लाइंब करना है और दूसरा क्लाइंब करना है।
हम्म हम्म।
उसको उसी में मजा आ रहा है और वो उसके सेंस में वो सक्सेसफुल है।
हम्म हम्म।
जो एंटरप्रेन्योर है या बिलियनियर है उसके केस में ये है कि वो अपने सर्विसेज या प्रोडक्ट्स के जरिए लोगों को सर्व करना चाहता है और उसको ग्रो करना चाहता है। Maybe more and more people you know वो और ज्यादा लोगों को सर्व करना चाहता है और और पैसे कमाना चाहता है। तो आई थिंक वो उसके लिए सक्सेस है कि भाई उसका सक्सेस का डेफिनेशन है कि बहुत ज्यादा लोगों का सेवा करो और और ज्यादा पैसा कमाओ।
हम्म हम्म। राइट।
राइट और कोई स्पिरिचुअल लीडर है तो शायद उसका सक्सेस का टेम्पलेट या डेफिनेशन ये है कि you know वो और स्पिरिचुअली you know evolve हो और बाकी लोगों को भी स्पिरिचुअली इवॉल्व करने में you know मदद करे वो उसका सक्सेस का डेफिनेशन है।
हम्म। राइट।
कोई कॉर्पोरेट लीडर है जो कोई ऑर्गेनाइजेशन में सीईओ है या सीएक्सओ है तो उसका you know success का पैरामीटर यही होगा शायद कि वो और शायद बड़े कंपनी में सीईओ बने या you know या अच्छे तरीके से कंपनी को ग्रो करे राइट तो वो शायद उसका सक्सेस टेम्पलेट है।
ग्रो करे या
नाउ एक म्यूजिशियन है उसके लिए अपना सक्सेस टेम्पलेट ये है कि और बेहतर म्यूजिक में प्रोड्यूस करूँ उसको और कोई लेना देना नहीं है। तो आई थिंक उन सबसे बात करने के बाद मेरे को एक चीज समझ में आ गया है कि मेरा भी अपना खुद का सक्सेस का टेम्पलेट हो सकता है मैं किसी का फॉलो करने की जरूरत नहीं है।
राइट। हम्म।
मेरे को जो मेरे माँ बाप ने बताया है कि ऐसे ही सक्सेस सक्सेस का ये टेम्पलेट है जाओ जॉब करो और ये करो वो करो वो करने की जरूरत नहीं है।
हम्म हम्म।
जो मेरे को लगता है वो चीज़ करने की you know वो चीज़ शायद करना चाहिए। तो आई थिंक वो एक काफ़ी बड़ा रियलाइजेशन था। दूसरा रियलाइजेशन है कि मैं अपने गेस्ट को एक क्वेश्चन हमेशा पूछता हूँ कि अगर आपको लाइफ इस लाइफ को दोबारा से you know जीने का मौका दिया जाए तो वो क्या चीज़ है तीन चीज़ जो शायद you know आप अलग तरीके से करना चाहोगे?
हम्म हम्म।
तो उसमें एक बहुत ही ज़्यादा कॉमन आंसर है वो ये बोलते हैं कि भाई अगर मेरे को दोबारा से शायद जीने को मिल जाए तो आ, मैं जो भी कर रहा हूँ शायद उसको मैं जल्दी शुरू करता। अगर कोई राइटर है तो शायद मैं राइटिंग शुरू थोड़े से मेरे यंग एज से ही मैं राइटिंग शुरू करता।
<laughs> जल्दी करना। हम्म।
You know एक वो चीज़ है। और दूसरा चीज़ ये है कि वो मेंटोर्स के लिए भी बोलते हैं कि अगर मेरे को ज़िंदगी में मेरा मेंटोर काफ़ी पहले मिलता तो मेरा ज़िंदगी काफ़ी आसान होता।
हम्म हम्म।
तो मेंटर का मतलब ये होता है कि जो आप जो रिजल्ट्स चाहते हो उस बंदे के पास वो रिज़ल्ट ऑलरेडी है, तो उससे आप जब सीखोगे तो आपका जो आपको ए से बी में जाना है तो जितना टाइम आपको खुद लग, खुद ए से बी में जाने जाने में लगेगा, आप जाओगे।
हम्म हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि आप बिना मेंटोर के नहीं कर पाओगे, बिल्कुल कर पाओगे, हर कोई कर सकता है, राइट।
हम्म। बरोबर।
बट जब जब आपके पास मेंटर होगा तो जो जितना टाइम आप लगाओगे ए से बी में जाने में वो काफी कम हो जाता है, पहली बात। और दूसरी बात ये भी है कि आप जितने गलतियाँ करोगे वो आपके मेंटोर गलती करने नहीं देगा, बिकॉज़ वो उस रास्ते से ऑलरेडी गुजर चुका है और you know वो आपको हैक्स बता देगा कि आप you know वो गलतियाँ नहीं करोगे, राइट।
हम्म।
सो जैसे नचिकेत आपने भी पॉडकास्ट किया है, जैसे मैं बता रहा था कि मेरे को छह महीने तक मेरे बीस डाउनलोड थे, मेरे को हजार टोटल डाउनलोड होने में तो एक साल लगे थे, बट आपने एक महीने में वो काम कर पाए पॉडकास्ट करने के, राइट। तो वो चीज आपने पूरा मेरा जो चार साल फॉर इंस्टेंस you know जितना टाइम लगा था वो टाइम आपने शॉर्टन कर लिया।
यस बिल्कुल बिल्कुल।
तो आई थिंक you know एक मेंटोर लाइफ में जो भी चीज है, और ऐसा नहीं है कि आपको आपके लाइफ में एक मेंटर होता है, ये नहीं है।
हम्म हम्म।
आपको जो रिजल्ट चाहिए उसके बेसिस पे मेंटोर ढूंढो। मतलब काफी लोग ये भी बोलते हैं कि भाई मेंटोर का मतलब है एक बंदा ढूंढो जिसके पास सारे आंसर्स हो। ऐसा नहीं होता है, किसी के पास सारे आंसर्स नहीं है।
हम्म हम्म।
अगर आपको फिटनेस फिट होना है तो देन आपको वैसा बंदा चाहिए जो ऑलरेडी फिट है और जो आपको बता सकता है।
हम्म।
मेरे पास आओगे या नचिकेत के पास आओगे तो शायद हम फिटनेस में आपको आ, कुछ नहीं बता सकते, है ना।
<laughs> बिल्कुल। यस।
तो सिमिलरली अगर आपको you know entrepreneur आप बिजनेस करना चाह रहे हैं और आपको बिजनेस मेंटोर चाहिए तो आप उसके पास जाइए जिसने you know काफी बिजनेसेस खुद ने खड़े किए हैं, या आपको you know जो भी करना है इस बेसिस में आपके एक एक टाइम पे मल्टीपल मेंटर्स हो सकते हैं।
हम्म हम्म।
एक कॉमन ये है कि लोगों को लगता है कि सो आई थिंक ये दूसरा काफी लेसन था कि, और तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज इसमें है कि जो जिम रॉन बोलते हैं ना कि आप जिन पाँच लोगों के साथ टाइम इन्वेस्ट करते हैं या you know बिताते हैं, आप उन पाँच लोगों का एवरेज हो।
हम्म। हम्म।
और ये बहुत ही ट्रू है, बहुत ही ट्रू है।
हम्म हम्म।
आप कैसे लोगों के साथ you know hang out करते हो, कैसे लोगों के साथ मिलते हो, बातें करते हो रेगुलर बेसिस में, तो उनका माइंडसेट आपका माइंडसेट कर, बनता है।
हम्म।
अगर इमेजिन करो आप कोई चीज बिलीव करते हो आज कि शायद शायद ये चीज काम नहीं करता है, अगर आप रियली पूछोगे कि मेरे दिमाग में ये चीज कहाँ से आया कि ये काम नहीं करेगा, मैंने शुरू भी नहीं किया और मेरे दिमाग में ये है कि ये काम नहीं करेगा, तो देन आपको लग, आपको पता चलेगा कि ये कहीं से ये जो पाँच लोग आपके जो बहुत ही क्लोज लोग हैं जिसके साथ आप बहुत ज्यादा टाइम बिताते हो, ये उनके बिलीफ्स आपके अपने बिलीफ्स बनने लग जाते हैं।
राइट। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
बट जब आप अपने आप खुद को ऐसे लोगों से सराउंड करते हो जो लोग सपने ही बड़े देखते हैं, जो करते ही बड़े हैं और जिस जो सोचते हैं कि कोई भी चीज इम्पॉसिबल नहीं है,
हम्म। हम्म।
हम्म, हम्म।
तो देन आपको काफी इंस्पायर करते हैं वो लोग और you know आपका वो माइंडसेट बन जाता है। और मेरे केस में जैसे जब मैं जॉब कर रहा था, you know हम दिन में uh, मेरे ऑफिस के लोग uh, और इंक्लूडिंग माई सेल्फ, मैं हम मतलब दिन में कैंटीन में खाना अच्छा नहीं है, मेरा बॉस अच्छा नहीं है, जिंदगी में कुछ अच्छा नहीं जा रहा है, ये बात करते थे। और मैं जब शाम को घर आके इन लोगों से इंटरव्यू करता था तो ये बोलते थे कि भाई लाइफ में मिशन होना चाहिए, विजन होना चाहिए, लोगों की जिंदगी बदलना है, ऐसे बड़े बात कर रहे हैं। तो देन इंस्टेंटली मेरे दिमाग में लाइक मेरे ढक्कन खुला, ओ माय गॉड, मैं यहाँ पे you know canteen के फूड अच्छा नहीं है ये कंप्लेन कर रहा हूँ, और ये लोग हैं जो you know दूसरे लोगों के जिंदगी में वैल्यू ऐड, दुनिया बदलने की बात कर रहे हैं।
दुनिया बदल रही है।
तो देन जब मैंने इन लोगों के you know संगत करने लगा, इनकी बातें सुनने लगी, इनका थॉट प्रोसेस समझने लगा कि ये कैसे सोचते हैं, तो आई थिंक uh, उसका काफी इम्पैक्ट रहा है।
हम्म। हम्म।
uh, तो आई थिंक you know सही लोगों के जस्ट सराउंडिंग में रहने में भी, और अभी इसका मतलब ये नहीं कि आप फिजिकली साथ में रहना है, इसका मतलब है कि आप अपना इंस्टाग्राम फीड में जाके ये सारे पोस्ट जो रेलेवेंट नहीं है उनको सबको अनफॉलो करो और उनको उनका फॉलो करो पेज, you know जिसको आप जिसके तरह आप बनना चाहते हो।
हम्म, हम्म।
तो आपके आपने वो जो है ना, अभी तो सिर्फ पाँच लोगों का फिजिकल नहीं रहा है।
हम्म।
जिम रोन जब बोलते थे तब सोशल मीडिया था नहीं इतना, बट अब तो हमारे पास सोशल मीडिया आ गया।
राइट। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो अब सोशल मीडिया में आप अपना ऐसा फीड प्रिपेयर किए कि जब आप जाओ तो आपको अच्छी चीजें ही दिखे, अच्छे you know mindset की ही बात वो हुए।
हम्म।
तो आई थिंक यही तीन चार चीजें हैं।
यस। सो, इन शॉर्ट आपका, आप जो बोल रहे हो कि ऑफ कोर्स ये तो पॉसिबल नहीं हर एक के लिए कि उसके फील्ड के जो टॉप पाँच बंदे हैं उनके साथ जाके फिजिकली या उनके साथ जाके फिजिकली इंटरेक्ट करे, बट डेफिनेटली आप जो सोशल मीडिया में आज जिन लोगों को फॉलो कर रहे हो तो मे बी हो रहा होगा कि आप जिनको फॉलो कर रहे हो उनसे खाली निगेटिव पोस्ट आ रही है, तो उनको अनफॉलो करो और ऐसे लोगों को फॉलो करो जो पॉजिटिविटी फैला रहे हैं या जो अच्छा काम कर रहे हैं, राइट? एंड धीरे-धीरे देन फिजिकल इंटरेक्शन भी हो सकता है बाद में।
नहीं, फिजिकल इंटरेक्शन हो ना हो, आज तो मतलब लोग आई नो काफ़ी एक्सेसिबल है, राइट?
राइट, या
आप लिंक्डइन में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में आप उनके कैसे वो सोचते हैं, क्या माइंडसेट है, क्या बोल रहे हैं, वो सब तो आप कर सकते हो।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
और आप अगर आप एक्टिवली उनके साथ इंटरेक्ट कर रहे हो तो ये भी हो सकता है कि you know आप उनसे या एब्सोल्युटली।
आपको रिप्लाई मिल जाए उनसे। हम्म। अ, बिजय, ये इस इतने सारे गेस्ट में से कोई ऐसी एक बात है जो आपके दिमाग में बैठ गई हो या जो it has change your life forever?
Wow, so इसमें ये बड़ा मुश्किल होगा कि you know एक गेस्ट जिसने ये बोला हो कि you know जिस शायद you know वो बदलती हो, बट बहुत सारे लोग हैं you know हर कन्वर्सेशन में you know नया कुछ सीखने को मिलता है। तो I would say constantly life evolve भी हो रही है, कॉन्स्टेंटली इंप्रूव हो रही है, बिकॉज आप हर बार सीख रहे हो।
हम्म। बिल्कुल।
तो आई थिंक वो डिपेंड कर and I think it it depends right कि आप किस टाइम पे कौन सी इन्फॉर्मेशन आपके लाइफ में आ रहा है। कई बार ऐसा होता है कि आपको वो इन्फॉर्मेशन चाहिए होता है और उस टाइम वो इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको लगता है कि ओ माय गॉड ये कितना बड़ा इम्पैक्ट हो गया इसके वजह से।
हम्म।
और कई बार ये होता है कि वो इन्फॉर्मेशन कितना ही बड़ा हो उससे पूरा ज़िंदगी बदल सकती है बट आप आप उस मे बी उसके you are not seeking that information मतलब आप उस इंफॉर्मेशन को ढूंढ ही नहीं रहे हो तो तो देन वो लगता है कोई बड़ा वो नहीं है।
You are not ready to accept it. Yeah, हाँ, या।
तो आई थिंक जैसे मैंने आप पहले भी बोला वल्नरेबल वल्नरेबिलिटी और ऑथेंटिसिटी और सेल्फ लव की जो बात कर रहा था कि खुद को एक्सेप्ट करना तो ये मैं काफ़ी सोच रहा था कि यार you know आपको खुद से खुद को एक्सेप्ट करना चाहिए और you know it's okay to share your mistakes with other people अपने फ्लॉज को बाहर रखने में कोई you know शर्माना नहीं चाहिए। तो आई थिंक जब you know जब मैंने दो चार ऐसे गेस्ट का इंटरव्यू किया जहाँ पे मैंने उनको पूछा कि तुमने कैसे खुद को you know प्यार करने सीखा तो उनकी बातें काफ़ी you know अच्छी लगी।
हम्म।
You know उस उसके उसके बाद शायद you know मैंने खुद से थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा प्यार करना you know शुरू किया जो बोलते हैं कि you know self love की जो बात करते हैं खुद से थोड़ा सा ज़्यादा प्यार करना। uh, शायद शुरू किया but I think you know her conversation में कुछ ना कुछ आप सीखते ही हो कुछ नया चीज़ करते ही हो तो आई वुडंट से कि एक ऐसा इंसाइट है जिसने पूरा एकदम बदल दिया ऐसा नहीं है but you know it's like एक छोटू छोटू सा you know brick by brick you get better and better over the period of time like अगर आज भी सब कुछ हटा दिया जाए सब कुछ सब कुछ हटा दिया जाए और सिर्फ़ बोले कि तुम्हें और कुछ नहीं मिलेगा पॉडकास्ट से, सिर्फ़ तुम बात में कन्वर्जेशन करोगे तो तब भी मैं अगले दस साल तक बिना कुछ कहे जस्ट बैठ के मैं ये बातें करूँगा बिकॉज़ uh, बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
हम्म। हम्म, हम्म। <laughs>
एंड वो Nachiket I mean I am sure you know आपको भी you know पता ही हो गया होगा कि भाई हर लोगों के साथ बात करने में कितने नए पर्सपेक्टिव्स मिलते हैं ज़िंदगी को लेकर के, कितने नए चीज़ सीखने को मिलता है, उनका नज़रिया दुनिया कैसे देखते हैं वो पता चलता है।
Yes. Yes, yes, definitely.
तो हाँ ऐसा ऐसा नहीं है कि मतलब ये डिप्लोमेटिक आंसर है बिकॉज़ इतने सारे लोग हैं। मैं अभी जैसे आप बोल रहे हो मेरे दिमाग में ऐसे you know पंद्रह लोग ऐसे दिमाग में पॉपअप हो रहे हैं कि अच्छा ये भी था, इसने भी ये चीज़ बताई थी, इसने ये चीज़ बताई थी, इसने ये चीज़ बताई थी।
बिल्कुल।
तो uh, तो मतलब ऐसा नहीं है कि एक बंदा है uh, काफ़ी सारे लोगों के स्टोरीज और काफ़ी सारे लोगों के इंसाइट्स uh, है जो you know काफ़ी स्टैंड आउट किया है तो एक नहीं है मतलब इसमें।
यस। बिल्कुल। सो बिजय, फिर कोचिंग की शुरुआत कैसे की आपने?
सो, मैंने पॉडकास्ट कर रहा था आई थिंक एक साल हो गए थे पॉडकास्ट करते करते। तो जैसे मैंने शुरू में कहा था कि मैं ट्रेनर्स ग्रुप में था, काफ़ी सारे ट्रेनर्स के साथ मैं कम्युनिटी में था, व्हाट्सएप ग्रुप में मैं अपने एपिसोड शेयर करता था कि ये पॉडकास्ट के एपिसोड सुनो, मैंने इसका इंटरव्यू किया है, मैंने उसका इंटरव्यू किया है।
हम्म हम्म।
तो लोग कहते थे कि हाँ काफ़ी अच्छा लग रहा है, keep doing this and that. तो जब लोग मेरे देखते थे हर हफ़्ते इस लड़के का नया इंटरव्यू आ रहा है, मतलब कंसिस्टेंटली ये कर रहा है, मेहनत कर रहा है, अच्छा कर रहा है, या तो अच्छे से ग्रो कर रहा है, अरे हर बार मतलब अच्छे से अच्छे गेस्ट को लेके आ रहा है, तो then people started taking seriously. और एक अच्छी बात यह है कि जब आप हर हफ़्ते अगले छह महीने शो अप करोगे ना, लोग आपको सीरियसली लेना शुरू करेंगे।
हम्म।
हर दो बार करोगे कोई सीरियसली नहीं लेगा, पाँच एपिसोड करो कोई सीरियसली नहीं लेगा, पंद्रह भी करो कोई नोटिस भी नहीं करेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
जब आप 20, 25, 30, 40 पे जाओगे ना, लोग हाँ ये बंदा सीरियस है, मतलब ये जो कर रहा है ये शिद्दत से कर रहा है और ये सीरियस है।
हम्म हम्म।
और मैंने अभी भी लोगों को ये बोलना शुरू कर दिया, काफी सारे नए पॉडकास्टर्स मेरे पास आते हैं कि यार विजय तुम्हारा इंटरव्यू करना है, तुम्हारी स्टोरी काफी इंटरेस्टिंग है, तो मैं उनको बोलता हूँ पच्चीस एपिसोड करो उसके बाद बात करते हैं।
बिल्कुल।
तो वो इसीलिए करता हूँ कि सो that मेरे को मेरा खुद का भी टाइम वेस्ट ना हो और वो खुद के भी टाइम वेस्ट ना करे कि you know चलो दो चार लोगों का इंटरव्यू करते हैं, चेक करते हैं और उसके बाद देन मैंने कहा पच्चीस एपिसोड कंप्लीट करो फिर बात करते हैं।
हम्म।
पच्चीस एपिसोड अगर किसी ने कर लिया तो इसका मतलब है कि उसने आठ महीने लगा दिए अपने जिंदगी के, है ना?
हम्म। बिल्कुल।
तो ऑलमोस्ट सात आठ महीने लगा दिए उसने। तो जब सात आठ महीना कोई कर रहा है इस चीज को, मतलब वो सीरियस बंदा है। तो इसीलिए मैंने अभी बोलना शुरू कर दिया कि पच्चीस एपिसोड पूरे करो फिर बात करते हैं, ठीक है।
बिल्कुल।
तो आम, हाँ आम, तो जब मैं ट्रेनर ग्रुप में था तो ये काफी लोग you know मेरे को बोलने लगे कि यार सीरियसली लेने लग गए और उनका आने लगा कि यार विजय मेरे को भी पॉडकास्ट करना है, बता कैसे करना है। तो मैं उनके साथ फोन कॉल में या उनको मैसेज में व्हाट्सएप में मैं बताता था कि ये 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 चीज करो। तो फिर और लोगों के और लोग आने लगे और लोग आने लगे। मैंने कहा यार ये तो काफी लोग पूछ रहे हैं मेरे से कि भाई पॉडकास्ट कैसे करना है। तो आई थिंक शायद यहाँ पे काफी लोग है होंगे ऐसे जो you know खुद का पॉडकास्ट शुरू कर सक करना चाहते हैं।
हम्म।
तो मैं क्यों ना एक you know प्रोग्राम बना लूँ you know जिसमें मैं लोगों को पॉडकास्ट सिखा लूँ। तो ये दिमाग में चल रहा था, बट you know podcast था, कंसल्टिंग था, ये वो सब कुछ चल रहा था। <clears throat> तो टाइम कभी नहीं हो रहा था। तो एक दिन दिमाग में था बैक ऑफ माई माइंड कि ये करना है, बट you know एक्शन में नहीं आ रहा था।
हम्म।
तो एक दिन मेरे ऑफिस में संडे भी मेरे को काम में बुला लिया गया।
अच्छा।
तो जब संडे भी ऑफिस गया तो वो जो एक फ्रस्ट्रेशन का जो लिमिट होता है वो वहाँ पे ब्रेक हो गया कि मेरे पास जिंदगी में संडे भी नहीं है अपने लिए।
हम्म।
तो उसी शाम को मैं वापस आया, उस संडे इवनिंग को मेरे को क्लियरली याद है, मैंने एक अच्छा खासा लंबा व्हाट्सएप मैसेज क्रिएट किया कि आप काफी सारे लोगों ने मेरे को बोला है कि मेरे को पॉडकास्ट सीखना है, मेरे को भी पॉडकास्ट लॉन्च करना है।
हम्म।
मैं पहली बार छह हफ्ते का पॉडकास्ट का कोर्स आप लोगों को दे रहा हूँ, मतलब डिजाइन कर रहा हूँ, live call, live coaching call होगा, छह हफ्ते का प्रोग्राम है और मैं सिर्फ दस लोगों को लूंगा because you know मैं एक काफी पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस के साथ ये प्रोग्राम करना चाहता हूँ।
हम्म।
तो सिर्फ़ दस लोगों को मैं you know coach करूँगा और इसका प्राइस ये रहेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो कृपया करके मेरे को मैसेज डालें करके आ, मैंने ये मैसेज ड्राफ्ट किया। और जब मैं ये मैसेज ड्राफ्ट कर रहा था नचिकेत ना मेरे को पता था कि मैं ये छः हफ़्ते में क्या सिखाऊँगा ना मुझे ना मेरे पास कोई कंटेंट था।
अच्छा।
और जब मैंने ये मैसेज डाला था जैसे मान लो आज हम अप्रैल में बात कर रहे हैं ठीक है आई थिंक ये मैंने आ, मेरे को एग्जैक्टली पता नहीं शायद फेब्रुवरी में अगर मान लो मैं शायद ये फेब में मैंने ये मैसेज ड्राफ्ट किया था 2018 के फेब्रुवरी में जब मैंने ये मैसेज ड्राफ्ट किया था तो मेरे को दिमाग में ये था कि अच्छा फेब में मैं ये मैसेज ड्राफ्ट कर रहा हूँ मेरे को ये दस लोग जो पैसा दे दे मेरे को और साइन अप करे ये दस लोग भरने में कम से कम भी तीन महीने तो लगेंगे ढाई तीन महीने तो लगेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
तो मैंने मैंने जो कोर्स का डेट है एक्चुअल स्टार्ट डेट है वो मैं फेब में मैं वो मैसेज डालने वाला था।
हम्म।
अप्रैल एंड का मैंने कोर्स का डेट डाला था कि कोर्स स्टार्ट होएगा अप्रैल में साइन अप करोगे आज। ठीक है तो दो महीने का गैप रखा था कि यार दस लोग ढूँढने में दो महीने तो लगेंगे कम से कम।
हम्म। लगेंगे, हाँ।
ठीक है उसके बाद मैंने वो मैसेज ड्राफ्ट किया मेरे को कुछ नहीं पता कि मैं छह हफ़्ते में क्या पढ़ाऊँगा क्या स्ट्रक्चर रहेगा कैसे सिखाऊँगा टेक टेक क्या होगा कुछ नहीं पता बट मैंने बस मैसेज लिखा और जितने भी मैं व्हाट्सएप ग्रुप में पार्ट था सब में मैंने डाल दिया कि आप लोगों ने बोला है।
हम्म। हम्म।
तो कम से कम 40-50 लोगों का मेरे को पर्सनल में मैसेज आया कि यार I want this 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 तो मैंने कहा कि ये रहा लिंक करो रजिस्टर दस लोग होंगे तो you know ये बंद कर दूँगा मैं।
अच्छा। हम्म, हम्म।
तो चौबीस घंटे के अंदर दस लोगों ने अपना पैसा पे कर दिया मेरे बैंक अकाउंट में चौबीस घंटे में दस लोगों का पैसा आ गया।
वाह।
मैंने कहा ओहो। और वो जितना मैंने दस लोगों से इकट्ठा कर लिया जितना पैसा मेरे बैंक में आया वो उस टाइम मेरे दो महीने के सैलरी से आ, भी ज़्यादा था।
<laughs> वाह।
तो मैंने कहा ओहो। मतलब ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ हो गया कि 24 घंटे के अंदर वो आ गया। फिर मैंने सोचा ओहो मैंने ये दो महीने बाद का क्यों रखा? मैं दूसरा बैच भी कर सकता था। लालच होती है ना।
हम्म।
तो बट एक उससे बट उससे एक वैलिडेशन हुआ बट दो महीने देन मेरे पास वो पूरा स्ट्रक्चर में डालने का मेरे खुद के एक्सपीरियंस जो भी थे उनमें से वो चीज़ करने का तो वो सारा कुछ करके फिर वहाँ से शुरू किया और उसके बाद उसके बाद तो फिर देन ऐसे दस डिफरेंट बैचेस किया और नाउ अभी you know बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने मेरे जो मास्टर क्लास है पॉडकास्ट का वो लिया है और जो मेरे कोर्स है you know जिसमें आप भी हो वो हज़ार से ज़्यादा लोग उस कोर्स में भी है कम्युनिटी में भी है।
<laughs> कोर्स डिजाइन करना, हम्म। ग्रेट। ओह, वंडरफुल। बिल्कुल। यस। बिल्कुल।
तो ऐसे मतलब शुरुआत हुई थी जो ये कोचिंग या कंसल्टिंग जो जो भी कहो।
वाह, सही है। सो ये जो आपके बैंक अकाउंट में चौ-, 10 लोगों का पैसा आया था, वो पॉडकास्टिंग से कमाई हुआ पहली, पहला पैसा था आपका?
um, सो, हाँ कह सकते हैं मतलब उससे पहले you know जैसे जैसे मैंने कहा कि कुछ कंसल्टिंग के जो कंसल्टिंग क्लाइंट था मेरा वो पे करता था। और इवन पॉडकास्ट में मैंने कुछ प्रोडक्ट्स प्रमोट किए थे तो उसमें से भी uh, कुछ आया था बट इतना बड़ा मतलब हाँ एब्सोल्युटली कह सकते हैं कि ये पहला था।
ओके। बट वो पहला पैसा कौन सा था जो कम भी हो सकता है जो आपने पॉडकास्टिंग से कमाया था?
सो आई थिंक पहला मेरा जो पैसा था वो आई थिंक कुछ uh, um, आ, कितने था? आई थिंक पचास साठ रुपए था जो uh, किसी ने किसी ने uh, मैंने जो बुक रेकमेंड किया था मेरे पॉडकास्ट के एपिसोड में वो अमेजन का एफिलिएट से जाके परचेज करने के बाद मेरे को आई थिंक वो कुछ you know तीस चालीस रुपए ऐसा कुछ मिला था तो आई थिंक वो वो जब पहला बना था ना तो लग रहा था कि हाँ मैं करोड़पति बन गया है बन गया हूँ जब वो तीस चालीस रुपए पचास रुपए जो भी थे एफिलिएट का पहला जो कमीशन था you know I think वो सबसे पहला पैसा था।
अच्छा। एफिलिएट लिंक से। ओके। हाँ। <laughs> बिल्कुल।
आई थिंक उसका मैंने uh, किसी ग्रुप में भी उस टाइम मैंने पोस्ट किया था स्क्रीनशॉट लेके कि you know first of many to come करके uh, तो आई थिंक वो पहला था।
हाँ, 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 हाँ। बिल्कुल। और ये कितने दिन में आप कमा पाए थे? जब आपने पॉडकास्टिंग शुरू किया उसके बाद कितने दिन में आ, आप ये कमा पाए थे?
आई थिंक ये पाँच छह महीने तो पाँच छह महीने बाद की बात था बिकॉज़ उससे पहले तो लोग सुन ही नहीं रहे पॉडकास्ट तो छह महीने के बाद ही ये पहला you know तीस रुपए की एकदम बढ़िया कमाई हो गई थी पॉडकास्ट से।
हाँ। हाँ, हाँ, ग्रेट। वाह! <laughs> नहीं, आई I am sure वो तीस रुपए आपको आज भी याद होंगे, आप कितने भी पैसे कमा लेंगे तो यस।
बिल्कुल। बिल्कुल आई मीन वो जो पहला वो था उसमें मैंने स्क्रीनशॉट लेके ग्रुप्स में शेयर भी किया था कि देखो मतलब पॉडकास्ट से ये पहला मेरा वो है तो वो पहला एकदम मतलब वो बहुत ही वो यादगार रहता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
आई मीन मैं भूल गया था इसको याद दिलाने के लिए शुक्रिया नचिकेत।
<laughs> थैंक्स। सो विजय, उसके बाद में WYN studio की शुरुआत कैसी हुई?
सो, जैसे मैंने कहा कि मैं पॉडकास्ट कोचिंग कंसल्टिंग करने लग गया था मैं लोगों को सिखाने लग गया था।
हम्म, हम्म।
तो जो मैं ये फॉर्मेट बता रहा था तो मैं ये जूम में करता था कि छह हफ़्ते हर संडे बिकॉज़ मेरे वीक डेज़ में तो ऑफ़िस होता था तो हर संडे दो घंटे बैठ के मैं लोगों को सिखाता था पॉडकास्टिंग उनको काम देता था वो अगले संडे वो काम पूरा करके आते थे और सिखाता था वो करते थे।
हम्म, हम्म। हम्म। ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
तो छह हफ़्ते के एंड में वो अपना पॉडकास्ट लॉन्च करते थे और you know बढ़िया से अपना शो रिकॉर्ड करना ये सब प्रोसेस छह हफ़्ते का होता था। तो ये मैंने काफ़ी सारे बैचेस कर लिया और उसके बाद आई थिंक ये कर चार पाँच करने के बाद मैंने शायद जॉब भी छोड़ दिया था कि हाँ अब शायद ये वैलिडेटेड आइडिया है अब मैं शायद ये फुल टाइम कर सकता हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
और मेरे पास एक स्टेबल इनकम था कंसल्टिंग से मेरा अगर ये कोचिंग नहीं भी चले तो मेरा जो you know app को जो मैं कंसल्ट करता था पार्ट टाइम कंसल्टिंग गिग था, वो वो मेरे को अपनी सैलरी से ज़्यादा पेमेंट वो भी देते थे और उनको, उनके लिए मैं बहुत ही कम काम करता था बट वो हाई पे करते थे।
हम्म, हम्म। ओ ओके।
तो वो कंसल्टिंग का क्लाइंट ऑलरेडी था तो एक स्टेबिलिटी थी कि हाँ चलो मेरा कोचिंग नहीं भी चलेगा तो ये कंसल्टिंग क्लाइंट तो है अगले तीन महीने के लिए कम से कम।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो आई थिंक अपना you know basic जो रिक्वायरमेंट है वो वहाँ पे कमी नहीं आएगी तो वो मैंने जॉब छोड़ दिया था। उसके बाद मैं ऐसे ही कोचिंग करता था और you know speaking और वर्कशॉप्स ये सब करता था।
हम्म।
You know दिल्ली में वर्कशॉप किया फ़िज़िकल वर्कशॉप्स की बात कर रहा हूँ इवेंट करता था तो मेरे को मैं ना एक चीज़ में काफ़ी लंबे समय तक टिक नहीं सकता हूँ बिकॉज़ मेरे को कुछ नया चैलेंज चाहिए आई नीड समथिंग न्यू तो आ, उसके बाद फिर मैंने कहा कि यार अब क्या कर सकते हैं नया क्या कर सकते हैं इसमें मतलब क्या इंटरेस्टिंग कर सकते हैं।
अच्छा।
तो उस टाइम मेरे दिमाग में चल रहा था कि यार अगर मैं यही पॉडकास्ट वर्कशॉप अगर मैं इन्हीं लोगों को you know पहाड़ों में ले जाके तीन दिन वहाँ पे रखूँ और वहाँ पे पॉडकास्ट सिखाऊं तीन दिन बढ़िया छुट्टी की छुट्टी हो जाएगी और एक एक्सपीरियंस लोगों का भी हो जाएगा कि यहाँ पहाड़ों में जाके पॉडकास्ट सीख रहे हैं लोग रिकॉर्ड करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये मेरे दिमाग में काफ़ी इंटरेस्टिंग आइडिया है एंड आई डोंट थिंक कि ये वर्ल्ड में इंडिया की तो बात छोड़ दो वर्ल्ड में भी किसी ने ऐसा पॉडकास्ट रिट्रीट करके ऐसे हिमालयों में पहाड़ों में ले जाके करने वाला किसी ने सोचा भी नहीं था उस टाइम तक।
अच्छा।
तो ये आ, 2019 की बात है। आई थिंक मैंने जॉब छोड़ा हुआ छोड़ा ही था मैंने जॉब ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था जब मैंने जॉब छोड़ा था।
हम्म हम्म।
उन्नीस की बात है हाँ उन्नीस की बात है। हाँ तो उन्नीस में मैंने एटीन के दिसंबर में शायद you know मैंने जॉब छोड़ दिया था और उन्नीस के you know ये जून जुलाई की बात है।
हम्म हम्म।
तो you know नैनीताल से थोड़ा ऊपर चेतन महाजन करके एक you know gentleman है जिस जिनका मैंने इंटरव्यू किया था। उनको मैंने बोला कि चेतन आप इतना अच्छा स्पेस रन करते हो वहाँ पे हम मिलके एक प्रोग्राम करते हैं। तो उन्होंने बोला कि यार पॉडकास्टिंग में मैंने किया नहीं है पहले तो क्या करते हैं इंटरेस्टिंग है। वो भी एक्साइटेड हो गए।
हम्म।
तो हमने मिलके ये किया जुलाई में दो हज़ार उन्नीस के जुलाई में हमने ये प्रोग्राम किया जून जुलाई में। तो वहाँ पे दस दस लोग आए तीन दिन का प्रोग्राम था आ, बहुत ही अच्छा प्रोग्राम गया।
हाँ हाँ हाँ।
एक्सपीरियंशियल लर्निंग था कि लोग पहाड़ों में एंजॉय कर रहे हैं शाम को वॉकिंग वॉक में जा रहे हैं you know दिन भर पढ़ाई हो रहा है रात को you know बढ़िया you know एक दूसरे से कनेक्ट हो रहे हैं।
हम्म हम्म,
तो वो एक, एक काफ़ी हाँ बातें कर रहे हैं तो एक काफ़ी अच्छा एक you know interesting सा you know programme बना वो।
बातें कर रहे हैं हाँ।
और उसके बाद वो तीन दिन इवेंट खत्म हुआ। तीन दिन खत्म होने के बाद वहाँ पे एक पार्टिसिपेंट जो थी जो अटेंड कर रही थी सोनिया
हम्म हम्म।
यू नो उसने और हमने बात करने शुरू किया कि you know और वो वो भी वहाँ पे वो इवेंट अटेंड करने का उसका रीजन ये था कि उसको भी एक कंटेंट स्टार्टअप शुरू करना था कि you know लोगों के कहानियाँ you know लोगों के ब्रांड्स के कहानियाँ you know world से शेयर करवाना था। तो she was very passionate about you know narrative sharing you know stories of people with the world.
और मैं भी अपना ऑब्वियसली पॉडकास्ट के ज़रिए you know एक अब अगला मेरा भी वही था कि मेरे को भी अब पॉडकास्ट का स्टार्टअप शुरू करना है जहाँ पे मैं काफ़ी सारे पॉडकास्ट बनाऊँ, इंटरेस्टिंग से पॉडकास्ट बनाऊँ।
हम्म, हम्म।
तो हम जब बात करने लगे तो हमें काफ़ी वो लगा कि and she comes with a business background.
हम्म।
मैंने कभी बिजनेस नहीं किया, मेरे दूर दूर तक कोई बिजनेस नहीं करते, and she has worked with a lot of startups in the past and she has done you know um, some startups in the past as well.
<laughs>
तो you know she comes with that background. तो हमें लगा कि यार हम दोनों का स्ट्रेंथ शायद you know match होता है। तो फिर हमने वहीं पे डिसाइड किया हिमालयन में ही कि हिमालय में ही कि चलो हम दोनों मिलके कुछ नया शुरू करते हैं।
अच्छा।
तो that's how you know WYN studio was born.
वाह।
July में, जून जुलाई में जब हम पहाड़ों में थे तो वहाँ पे हुआ।
okay.
एंड इवेंचुअली सितंबर 2019 में uh, हमारा मतलब officially registered company wine WYN studio you know हमने लॉन्च किया।
वाह।
तो ये एक uh, काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी है।
ग्रेट। और अभी आपको उसमें फंडिंग मिली, मिला है और उसका वैल्यूएशन भी it is I think 20 crore के आसपास आपका वैल्यूएशन भी हुआ है। सो सबसे पहले तो उसके लिए आपका बहुत बहुत बधाई आपको।
हाँ जी,
और अ, क्या, क्या फैक्टर्स लगते हैं विजय आपको कि आप एक जैसे बोल रहे थे कि एक छोटे से रूम से प्लास्टिक के चेयर पे से बैठ के स्टूडियो आपने रिकॉर्डिंग शुरू करने से लेके इतने अ, एक 4-5 सालों के अंदर एक कंपनी बना के उसका वैल्यूएशन 20 करोड़ तक पहुंचाना, इसके पीछे क्या फैक्टर्स आपको लगते हैं हो सकते हैं?
थैंक यू जी। हम्म। आई थिंक सबसे बड़ा फैक्टर है कि आपका नेटवर्क, बिकॉज़ जितने भी चीज़ें अच्छी चीज़ें हुई है मेरे uh, ज़िंदगी में पिछले चार पाँच साल में, वो और कुछ नहीं है, बस नेटवर्क का ही देना देन है। अगर आप सोचो कि अगर आप सोचो कि ये पूरा you know ये पूरा जो मेरा करने का पूरा प्रोसेस भी अगर समझो, तो मैंने कहा चेतन से बात किया जो वहाँ पे you know हिमालय में एक इंटरेस्टिंग सा प्लेस रन करते हैं, तो चेतन को मैं कैसे मिला?
ओके। हम्म। राइट। हम्म, हम्म, हम्म।
चेतन को आ, मेरे को एक you know किरुबा शंकर करके दूसरे बंदे हैं, उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया। अब किरुबा शंकर को कैसे मिला, उनको मैंने अपने पॉडकास्ट में इंटरव्यू किया था, तो देन किरुबा शंकर ने मेरे को चेतन से मिलाया, फिर मैंने चेतन को अपने पॉडकास्ट में इंटरव्यू किया। तो जब इंटरव्यू किया तो हमारी दोस्ती हुई और हमने बात उत करने शुरू किया, तो फिर देखा कि कैसे साथ में काम कर सकते हैं।
हम्म।
तो फिर चेतन के साथ मिलके वो इवेंट हुआ, वो चेतन के वजह से हुआ। तो जब चेतन से मिला, वहाँ पे गए, तो सोनिया जो मेरी को फाउंडर है वो कैसे मिली, वो आ, उस इवेंट में आई थी तो वहाँ पे मिली। तो आई थिंक ये सब जो चेन है ये सब आपका एक नेटवर्क का ही है।
हम्म।
आई थिंक जब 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 बिगेस्ट, और इवन आज हमारे जो क्लाइंट्स आते हैं, राइट, जो हम हम जिस जिनके लिए पॉडकास्ट करते हैं और क्लाइंट्स आते हैं, वो या तो you know सोनिया के खुद के नेटवर्क से आते हैं या मेरे नेटवर्क से आते हैं। तो ये सब नेटवर्क का खेल है कि आप और ये नेटवर्क का मतलब ये है कि आप कितना वैल्यू दूसरे बंदों को ऐड करना चाह कर रहे हो और उनको जेन्युइन एफर्ट्स दिखता है कि नहीं। मैं बार बार जेन्युइन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लोग बाहर हर कोई कहता है मैं ये करता हूँ वो करता हूँ, बट एक्चुअली असली में मतलब जो जिसको कौन है वो लोग जो मेहनत के साथ डेडिकेशन के साथ कर रहे हैं वो बहुत ही कम लोग होते हैं।
हम्म। राइट।
तो तो आई थिंक सबसे बड़ा फैक्टर मैं यही कहूँगा कि काफ़ी लोग इंटरव्यू करते हैं और मैं यही कहता हूँ लोगों को जो पॉडकास्ट करते हैं कि सिर्फ इंटरव्यू करके मत छोड़ो। इंटरव्यू करने के बाद उनके साथ एक दोस्ती बनाना या उनके देखो कि कैसे उनको वैल्यू ऐड कर सकते हो, वो करो and constantly be of service.
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
People collect connector बनो। मैं अभी एक गेस्ट को दूसरे गेस्ट से कनेक्ट कराता हूँ तो उन दोनों को वैल्यू लगता है कि हाँ बिजय ने कनेक्ट करवाया है और मेरा काम बना इस इस बंदे से।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो you know start connecting people, you know देखो उनको कुछ हेल्प कर सकते हो क्या, if there is anything that you can help them with. तो आई थिंक जब जेन्युइनली आप लोगों को हेल्प करना चाहते हो तो आई थिंक uh, काफी सारे ऐसे अपॉर्चुनिटीज आते हैं।
हम्म, हम्म। ग्रेट। और, अ, बिजय, अ, क्या फर्क है बिजय गौतम पहले के बिजय गौतम में और आज जो एंटरप्रेन्योर बिजय गौतम है उसके सोच में क्या फर्क है?
आई थिंक um, सोच में um, हाँ, सो um, जैसे मैंने कहा कि you know जब आप एक सर्टेन अपब्रिंगिंग से आप बड़े होते हो, जब आपके पेरेंट्स uh, आप अपने बिलीफ्स आपको देते हैं कि जर, जरूरी नहीं है कि आपको हर कोई जो बंदा सजेशन दे वो आपके लिए रेलेवेंट हो, बिकॉज़ जब कोई भी आपको ये बोलता है ये हो नहीं सकता या हो सकता है, तो ये आपसे कोई लेना देना नहीं है, ये उनका बिलीफ सिस्टम है कि वो सोचते हैं कि ये हो सकता है कि नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ठीक है, अगर आप सोच रहे हो कि मेरे को you know let's say online कुछ भी या इंस्टाग्राम में रील्स बनाना है या पॉडकास्ट करना है या म्यूजिक करना है या पेंटिंग करना है, तो इसमें करियर बन सकता है कि नहीं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अगर जो भी बंदा बोल रहा है बन सकता है या जो भी बंदा बोल रहा है बन नहीं सकता है, तो ये दोनों अपने बिलीफ्स आपको दे रहे हैं।
हम्म।
नाउ अब आपका चॉइस है कि आप किसके बिलीफ को आप मानते हो कि हो सकता है कि नहीं हो सकता है।
राइट।
तो आई थिंक मेरे को बस यही लगता है कि you know अगर आप काम अच्छे से कर रहे हो और uh, आपने शायद एक चीज में फोकस किया है, अगर आप देखोगे पिछले चार पांच साल के मेरे पूरे सोशल मीडिया जाके देखो, मैं सिर्फ एक ही चीज की बात करता हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो I think that one focus on that one thing without you know जो शाइनी शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम बोलते हैं ना, जहां पे आप मतलब कुछ नया आ गया, नया में गए, आज अच्छा पॉडकास्ट लग रहा है पॉडकास्ट करते हैं, कल यूट्यूब करते हैं, परसों ब्लॉगिंग करते हैं, वो अब अच्छा रील आ गया अब रील में लगते हैं। यू नो जब ये हम इधर बहुत ज्यादा अटेंशन डाइवर्ट करते हैं और बहुत आसान भी है आज के उसमें, तो वो काफी वो होता है।
हम्म, हम्म। राइट।
तो आई थिंक मेरे एक ये रहा है हमेशा कि pick one thing and stay on course no matter how long it takes कि आप कितना ही टाइम लगे आप एक चीज पकड़ो और उसी में लगो बट उस एक चीज में श्योर हो खुद से कि हाँ यही है एक चीज मेरा।
hmm hmm.
अदरवाइज फिर आप दस साल के बाद पता चला अच्छा ये तो नहीं था ये नहीं करना था।
<laughs>
तो आई थिंक अब मेरे um, अब जब आप अब बस यही होता है कि अगर वहाँ से यहाँ तक आते हैं तो आई थिंक मेरे को अभी you know महात्रिया रा करके एक you know spiritual लीडर है।
हाँ, या।
uh, उनका एक 2014 में इवेंट अटेंड किया था और वो चीज़ मेरे को काफ़ी रेजोनेट होती है। उन्होंने कहा था कि आप कहाँ से यहाँ तक आए वो मैटर नहीं करता। It's not about where to here it's all about here to where मतलब आप कहाँ से यहाँ तक आए वो मैटर नहीं करता।
hmm hmm hmm. अच्छा।
अब यहाँ से कहाँ वो मैटर करता है। आप अगर आप कह रहे हो कि एक रूम में था, मेरे पास रिसोर्सेस नहीं थे, मेरे पास ये नहीं था तो मैं यहाँ तक आ गया तो अब तो आपके पास इतने रिसोर्सेस है, इतने सपोर्ट सिस्टम है, आपको लोग जानते हैं तो यहाँ से आप कहाँ जा सकते हो? आई थिंक वो होना चाहिए तो आई थिंक वो एक काफ़ी मेरे को रेजोनेट होता है कि अब अगर वहाँ से यहाँ तक आ सकते हैं तो अब यहाँ से कहाँ जा सकते हैं?
वंडरफुल। हम्म हम्म।
बिकॉज़ आपके पास अभी रिसोर्सेस भी है सपोर्ट सिस्टम है जब सब कुछ आप खुद ही कर रहे थे तो अब आपके पास एक अच्छा टीम भी है जो you know काम करती है। तो देन अब यहाँ से कहाँ? सो आई थिंक एक वो है कि अब नाउ here to where अब या तो आप ये बोल सकते हो कि ओहो मैंने इतना कर दिया और देन आप रेस्ट करो आराम करो कि हाँ बहुत कर दिया ज़िंदगी में।
हम्म। हम्म।
या ये सोचो कि यार अब वहाँ से यहाँ तक आ सकते हैं तो अब तो मतलब यहाँ से कहाँ तक जा सकते हैं। तो उन्होंने एक अच्छा खासा एग्ज़ाम्पल भी दिया था कि हम हमेशा यही बोलते हैं कि हमारे Modi ji without you know talking about the political side of things um, you know Modi ji एक चाय वाले होके प्राइम मिनिस्टर बने और हम ये सेलिब्रेट करते हैं कि अगर चाय वाले होके वहाँ से यहाँ तक तो आप तो प्राइम मिनिस्टर है यहाँ से इंडिया को कहाँ ले जा सकते हैं?
hmm hmm hmm.
है ना?
हम्म हम्म हम्म।
अगर आप एक वहाँ से यहाँ तो यहाँ से कहाँ?
बिल्कुल।
तो आई थिंक वो एक बड़ा काफ़ी you know resonate होता है मेरे को तो आई uh, थिंक यही जो है thoughts
Great. Great great definitely. And एक आखिरी सवाल पूछता हूँ, फिर नेक्स्ट राउंड की तरफ जाएँगे। सो हाउ डू यू, आप पॉडकास्ट के फ्यूचर को कैसे देखते हो? ये बहुत बार आपसे सवाल पूछा गया है और you know आपने बोला भी है, लेकिन फिर से मैं एक बार <laughs> आपसे पूछना चाहूँगा कि फ्यूचर ऑफ पॉडकास्ट क्या है एंड उसमें भी स्पेशली रीजनल लैंग्वेजेस का फ्यूचर क्या है?
सो पॉडकास्ट बहुत ही तेज गति में अभी बढ़ रहा है। जब अभी आप और हम बात कर रहे हैं स्पॉटिफाई और एप्पल पॉडकास्ट दोनों ने पॉडकास्ट मोनेटाइजेशन कर दिया।
हम्म, हम्म।
कहने का मतलब है कि आप अपने पॉडकास्ट एपिसोड्स को पे पेड कर सकते हो।
हम्म, यस।
आप you know let's say आपने दस एपिसोड कर लिया दस में आठ एपिसोड फ्री रख के दो एपिसोड में आप चार्ज भी कर सकते हो। uh, लोगों को uh, ये कर सकते हो। और अब तो इंडिया में काफ़ी काफ़ी you know speed से पॉडकास्ट का ग्रोथ हो रहा है।
तो पॉडकास्ट is definitely growing और उसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ जो नेक्स्ट ग्रोथ है वो रीजनल लैंग्वेज से आने वाला है बिकॉज़ आज भी रीजनल लैंग्वेज में क्वालिटी कंटेंट नहीं है।
यस। हम्म, हम्म। हम्म।
कोई भी टॉपिक आप उठा लो, चाहे आप पेरेंटिंग में करना चाहते हो, चाहे आप एंटरटेनमेंट करना चाहते हो, चाहे आप you know कहानियाँ सुनाने चाहते हो या चाहे आप लोगों को you know inspirational story share करना चाहते हो, कुछ भी करो, क्वालिटी कंटेंट रीजनल लैंग्वेज में आज भी नहीं है। और उसका एक एग्जांपल नचिकेत है, इन्होंने you know मराठी में पॉडकास्ट शुरू किया था और you know उस Marathi podcast it's doing really really good, right.
बिल्कुल।
So I think वो टाइप का ग्रोथ हमें अभी देखने को मिलेगा रीजनल लैंग्वेज में। सो अगर कोई भी सुन रहा है, हिंदी में शुरू करना है, मैथिली में करना है, तमिल में करना है, तेलुगु में करना है, पंजाबी में करना है, तो ये परफेक्ट टाइम है पॉडकास्ट में, बिकॉज कोई भी अभी तक भी सोच नहीं रहा है इस बारे में।
हम्म। हम्म।
अगर आप आज शुरू करते हो तो आपको पहला जो अर्ली मूवर एडवांटेज जो बोलते हैं ना, जो सबसे पहले जाके जंप करता है, तो 2017 में मेरे को you know जंप करने का ऑब्वियसली मेरे को फायदा है। नचिकेत ने you know पिछले साल शुरू किया you know मराठी में।
बिल्कुल।
अब कोई भी बंदा मराठी में आएगा तो जो एक साल की नचिकेत की लर्निंग है वो बंदे को वो लर्निंग के थ्रू जाना पड़ेगा, और नचिकेत ने वो ऑलरेडी सीख लिया कि क्या काम करता है क्या नहीं।
हम्म।
तो वैसा ही बेनिफिट आपको अपने लैंग्वेज में रहेगा। So I think you know podcast बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो हो रहा है और हम अगले एक दो साल में you know will start seeing more ways to make money out of the podcast as well. अब एक फुल प्रोफेशन भी बन सकता है eventually, not right now but again अगर आप पैसे के लिए पॉडकास्ट करना चाह रहे हैं तो प्लीज मत कीजिए। You know इसका मतलब ये नहीं है कि आप पैसा नहीं बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हो, बट अगर वही प्राइमरी मोटिव है तो आप डिसअपॉइंट हो जाएँगे।
<laughs>
You know आप आप छह महीने सात महीने तक दस लिसनर के साथ कंटिन्यूअसली नहीं कर पाएँगे बिकॉज आपको पैसे चाहिए।
बराबर। हम्म।
तो बट अगर आपको जेन्युइनली कंटेंट क्रिएट करना है, सर्व करना है, फॉलोइंग बढ़ाना है, तो you know podcast बहुत ही अच्छा मीडियम है बिकॉज लोग uh, कहीं पे भी चलते फिरते, ड्राइव करते टाइम, डॉग को वॉक में लेके जाते टाइम, वर्कआउट करते टाइम, खाना बनाते टाइम सुन सकते हैं।
बिल्कुल।
यू नो स्क्रीन की ज़रूरत नहीं है, तो एक एक बहुत ही uh, बहुत ही यू नो ब्यूटीफुल मीडियम है। तो एब्सोल्युटली।
Great, great. सो बिजय, अभी हम लोग अपने अगली राउंड की तरफ बढ़ते हैं। आ, आपको एक, अ, वाक्य में जवाब देना है, शॉर्ट आंसर्स देने हैं।
ओके ओके
सो, अच्छा, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जैसे मेरे जैसे लोग हैं जो आपके कमी, आपके, आपको मेंटर बना के हम लोग ने पॉडकास्ट शुरू किया है, तो क्या लगता है आपको कि ये, ये जो फॉर्मेट हम लोग आपसे कॉपी कर रहे हैं या आपसे इंस्पायर होके हम लोग <laughs> ले रहे हैं, how do you feel about it?
मेरे को बहुत अच्छा लगता है, एटलीस्ट हम क्वालिटी कंटेंट तो प्रोड्यूस कर रहे हैं, एटलीस्ट हम एक फॉर्मेट स्ट्रक्चर की बातें सोच रहे हैं और उसका प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव ही यही है कि आप लोग सब एक प्रोफेशनल तरीके से एक अच्छे से अच्छे स्ट्रक्चर में करो, तो वो काफ़ी अच्छी बात है।
हम्म। हम्म।
मेरे को तो अच्छा लगता है कि You know ज़्यादा लोग अच्छे तरीके से पॉडकास्ट कर रहे हैं, समझ के कर रहे हैं और लंबा खेलने के लिए कर रहे हैं, तो वो बहुत ही अच्छी बात है।
हम्म, हम्म। ग्रेट। सो, uh, पहला सवाल है कि एक कोई भी बुक जो आपने पढ़ी है जिससे आपको इंस्पिरेशन मिली है और जो आप रिकमेंड करेंगे सबको पढ़ने के लिए।
Uh, so जो मैं अभी uh, जो एक बुक पढ़ रहा हूँ uh, वो है fifty toughest questions of life. बहुत ही बहुत ही प्यारी सी बुक है। uh, दीपक रमोला uh, एक लिरिसिस्ट हैं और you know Ted speaker भी हैं।
हम्म, हम्म।
You know उन, उन, उन्होंने काफ़ी अच्छी बुक लिखी है। उसमें कुछ नहीं है बट पचास क्वेश्चंस है जो आपको खुद से पूछने हैं और वो क्वेश्चन आपको खुद के लाइफ में डीप जाने के लिए काफ़ी प्रोत्साहन करता है।
अच्छा।
तो I think वो एक बुक अभी मैं पढ़ रहा हूँ और अभी मैं काफ़ी लोगों को जो भी मेरे दोस्त हैं उनको मैं रैंडमली उनमें से कोई भी क्वेश्चन उठा के पूछ भी देता हूँ तो वो एकदम से जाते हैं ओ अच्छा मतलब it's like thought provoking questions है मेरे दोस्त लाइक ये कहाँ से आ रहे हैं ये क्वेश्चन।
हम्म, हम्म। hmm.
तो uh, बहुत ही बहुत ही प्यारा सा बुक है। तो I I think I would say कि वो बुक सबको एक बार पढ़ लेना चाहिए। काफ़ी काफ़ी प्यारा बुक है, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लिखी हुई बुक है। So fifty toughest questions of the life by Deepak Ramola है। उसके अलावा तो जो बाकी क्लासिक है, थिंक एंड ग्रो रिच है नेपोलियन हिल का, वो पढ़ सकते हो।
ओके।
You know काफ़ी uh, अच्छा बुक है। Man's search for meaning Viktor Frankl, वो एक you know ज़बरदस्त बुक है जो आप पढ़ सकते हैं।
मीनिंग।
तो uh, ये ये दो तीन बुक हैं जो you know
बिल्कुल। सो हमारे श्रोताओं को आप कौन सा सवाल पूछना चाहते हो इसमें से, 50 टफेस्ट क्वेश्चन में से?
वाओ सो एक क्वेश्चन उसमें है, you know उसमें वैसे तो काफ़ी सारे you know questions है, uh, जो जो उसमें उसमें uh, उसमें से जो एक क्वेश्चन uh, है जो I think I want ask the listeners is did you not always know that you will land here? मतलब इसी लाइन में इसका मतलब है कि क्या आपको पता नहीं था कि आप जहां हो वहीं पे होगे आज जिंदगी में?
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
मतलब आप अपने पीछे देखो कि क्या आपको पता नहीं था कि आप यहीं पे होगे, जहां पे हो आप, जिस भी कंडीशन में हो, चाहे अच्छे या चाहे बुरे, क्या आपको क्या आपको नहीं लगता था कि आपको पता था कि आप यहीं पे लैंड करने वाले हो?
राइट। हम्म।
कि इसका मतलब है कि हम सबको पता है हम कहाँ, जो हमारे आज के एक्टिविटी है, जो हमारे आज के ड्रीम्स है, उसके रिगार्डिंग हम कहाँ जाएंगे लाइफ में, क्या अचीव करेंगे, वो हम सबको पता है।
हम्म, हम्म।
तो आई थिंक अगर हमें अलग <clears throat> पोजीशन पे या अलग जगह पे लैंड होना है तो शायद अलग तरीके से सोचना पड़ेगा, अलग सपने देखना पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर हम वही सपने या वही तरीके से सोच रहे हैं तो देन हमें पता ही है हम कहाँ लैंड होंगे। तो आई थिंक वो एक uh, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन।
बहुत ही बढ़िया। आ, आ, विजय, आपके लाइफ की एक डेली हैबिट जिससे आपको इतना सब कुछ करने के लिए फायदा हुआ है?
Hmm so I think हैबिट से ज़्यादा मैं इसको अपने माइंडसेट से माइंडसेट मानता हूँ, जो ये है कि जो मेरा एक एबिलिटी है कि मैं परफेक्शन चेज नहीं करता हूँ।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मतलब अंग्रेजी में मैं बोलता हूँ कि you know the ability to put the half baked cake out there, तो मतलब कि आपका पूरा पका हुआ नहीं है, आधा पका हुआ केक को ही बाहर मार्केट में निकालो और देन जो भी आप प्रोडक्ट है, सर्विस है, जो भी आप काम कर रहे हो, मैं परफेक्शन के लिए I am not a perfectionist कि मेरे को एकदम परफेक्ट होना चाहिए, वो मैं वेट नहीं करता हूँ कि जो मेरे एबिलिटी के हिसाब से जो बेस्ट है उसको मैं मार्क पुट आउट करता हूँ और उसके बाद then I take feedback and improve on this later on instead of thinking that मैं परफेक्ट बनाऊंगा तभी बाहर निकालूंगा, because that only delays your progress.
हम्म। बिल्कुल। Yes, and, and as a mentor मैंने आपसे ये चीज़ बहुत सीखी और इसकी वजह से मैं आज, अ, तीन पॉडकास्ट जो भी शुरू कर चुका हूँ वो, वो ये, ये आपकी इस एडवाइस और इस आपका जो मेंटरशिप था उसकी वजह से। और इसको डबल मेरे को इवन महक मिर्जा प्रभु जिसका इंटरव्यू आपने भी लिया मैंने भी लिया था, सो उन्होंने भी यही कहा था कि perfection is a future journey, तो उसके पीछे मत भागो।
एब्सोल्युटली. और आपने आई थिंक राहुल नार्वेकर का भी किया है, उन्होंने इस केस में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वो देते हैं, एग्जाम्पल देते हैं।
यस।
उन्होंने मेरे को, उनको मैंने यही क्वेश्चन पूछा था कि आप क्या परफेक्शनिस्ट हैं, तो उन्होंने मेरे को जवाब दिया, वो बोलते हैं कि परफेक्ट क्या होता है, कौन डिफाइन करता है क्या परफेक्ट है।
बिल्कुल।
आईफोन 1 जब आया था क्या वो परफेक्ट था? आज मुड़ के देखोगे तो आईफोन 1 पर तुम हंसते हो कि यार ऐसा भी कोई फोन होता है, क्योंकि आईफोन 10 12 आया, तो देन क्या 12 परफेक्ट है? तो देन अगर आप सोचोगे तो आज के लिए तो लगता है कि हाँ यार ये तो बढ़िया फोन है, बट जब आईफोन 17 18 आएगा तो 12 को देख के शायद आप हंसोगे कि यार ये तो बहुत ही बेकार फोन था।
<laughs>
तो I think perfection is relative, so who defines perfection, you know, and what is perfect?
राइट। hmm, hmm, hmm.
तो I think instead of diving too deep into it, शुरू करो यार।
बिल्कुल, बिल्कुल, ग्रेट। अच्छा, अ, एक, एक सेंटेंस में आपको, अ, जो भी नए कंटेंट क्रिएटर्स है उनको एक मैसेज देना, एक तो आप क्या बोलेंगे?
आई थिंक यही है, don't overthink, just go and do it.
<laughs> Great. And Bijay, अभी आखिरी सवाल, एक हाइपोथेटिकल सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर आपको दूरदर्शन पे कल रात को 8 बजे बुलाया जाए और आपको आपके मन की बात 130 करोड़ लोगों को बतानी है, तो आप क्या बोलोगे?
अरे वाह। आई थिंक मैं यही कहूँगा कि, um, शायद ये माया एंजलू ने बोला है कि आपके जो टैलेंट है वो आपके गिफ्ट्स नहीं है, या आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हम्म, हम्म। हम्म।
Your talents are not your gift, they are your responsibility.
hmm,
तो इसका मतलब यह है कि अगर आपके पास कोई टैलेंट है तो देन ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आप बाहर शेयर करो, लोगों के साथ रखो।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर आपको डांसिंग बहुत अच्छी आती है तो देन आप गिफ्ट नहीं है जो आप अपने पास रखो, इसको शेयर करो। यू नो पूरा दुनिया देखना चाहता है या चाहती है।
वाह
अगर you know अगर महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट नहीं खेलते तो शायद हमें वो हेलीकॉप्टर शॉट कभी नहीं मिलता शायद क्रिकेट में देखने को। शायद मेस्सी ने डिसाइड करते कि मैं फुटबॉल नहीं खेलूँगा तो शायद वो जो चिप शॉट मारते हैं फुटबॉल में शायद वो हमें कभी देखने को नहीं मिलता। या ए आर ए आर रहमान अगर बोलते कि मेरे को म्यूजिक नहीं करना तो शायद जो गिफ्ट उन्होंने म्यूजिक में दिया है तो वो शायद हमें देखने को नहीं मिलता।
राइट
यू नो तो इसीलिए जो आपका टैलेंट है वो आपका गिफ्ट नहीं है, वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है और ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको आप सबके सामने बांटें, शेयर करें। So just go and share your gift with the world.
वाह ग्रेट। सो बिजय, आप आपके बिजी शेड्यूल से टाइम निकाल के यहाँ पे आए, सबसे बातें की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एंड आपसे बहुत सारी बातें सीखने को मिली है, बहुत ही पावरफुल एपिसोड रहा है ये। सो बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you Nachiket. मेरे को नहीं पता मैं हिंदी uh, कितना अच्छा कर पाया हूँ। यूजुअली मैं you know Hindi बहुत अच्छा बोल बोलना नहीं आता है। मैं अभी तक भी फिगर आउट कर रहा हूँ कि you know Hindi में खाने का भी जेंडर होता है, गुलाब जामुन होता है और जलेबी होती है, ये मैं फिगर आउट कर ही रहा हूँ क्यों ऐसा होता है। बट आई होप uh, लोगों को you know थोड़ा बहुत वैल्यू मिला होगा।
नहीं, डेफिनेटली बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Thanks thanks a lot Bijay.
Thank you so much, thank you so much. बहुत ही मजा आया नचिकेत।
दोस्तों, उम्मीद है बिजय गौतम से की हुई ये बातें आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आपको ये एपिसोड अच्छा लगा हो तो ज़रूर हमारे वेबसाइट www.mipodcaster.com इस पे जाके आपकी प्रतिक्रिया हम हम तक पहुंचाइए। आपको भी मेरी तरह बिजय से पॉडकास्टिंग सीखना है तो इस एपिसोड के शो नोट में उससे जुड़ी हुई लिंक दी है, उस पर क्लिक करके आप उनके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं किसी और गेस्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।